ये कॉन्सेप्ट क्योंकि हम बॉटनी में पढ़ रहे हैं, that doesn't mean कि आपको इस कॉन्सेप्ट का सिर्फ बॉटनी में ही काम होगा। इस कॉन्सेप्ट में आपको ज़ूलॉजी के चैप्टर्स भी लिंक मिलेंगे। जैसे हम आलू प्याज के लिए मेजरमेंट्स यूज करते हैं ना, कितने किलो है कितने ग्राम है, सिमिलरली हमारे सेल के अंदर डीएनए भी मेजर कर सकते हैं। हमने क्या ये कॉन्सेप्ट पढ़ा कि दो क्रोमेटिड होंगे तो डिप्लॉयड होगा? नहीं, हमने पढ़ा था जब एक क्रोमोसोम के दो सेट्स होंगे तो वो डिप्लॉयड होगा। क्योंकि मैंने आपको इसलिए बोला था बच्चों बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि उन सारी चीजों का हम इस्तेमाल इस चैप्टर में करेंगे। अगर वो सिंगल सेल जाइगोट में डिवीजन ना हुई होती तो क्या हम इतने मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बन पाते? नहीं ना। तो Cell Division जरूरी है।
Hello everyone, welcome back to the Raftaar series on this amazing platform of Competition Wallah। और बच्चों हमने अपना पहला यूनिट जो चैप्टर का था that is cell unit of life वो खत्म कर लिया है और उसी से एक लिंक चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं that is cell cycle and cell division. तो बच्चों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि एक cell cycle and cell division होता क्या है। उससे पहले हम पढ़ेंगे बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो हमने इसके पिछले एक लेक्चर में भी डिस्कस किया था कि एक डिप्लॉयड और हैप्लॉइड सेल होता क्या है, इजंट it? क्योंकि अगर बच्चों ये कंसेप्ट नहीं समझ में आया तो थोड़ा सा मुश्किल हो सकती है इस चैप्टर को समझने में, but no worry, we gonna start with a very basic thing कि एक हैप्लॉइड एंड डिप्लॉइड सेल होता क्या है। और बच्चों ये कॉन्सेप्ट क्योंकि हम बॉटनी में पढ़ रहे हैं that doesn't mean कि आपको इस कॉन्सेप्ट का सिर्फ बॉटनी में ही काम होगा। इस कॉन्सेप्ट में आपको ज़ूलॉजी के चैप्टर्स भी लिंक मिलेंगे। जैसे आप जब पढ़ोगे रिप्रोडक्शन के बारे में, स्पर्मेटोजेनेसिस के बारे में ट्वेल्थ क्लास में या इलेवेंथ क्लास में आप और भी बॉटनी के चैप्टर्स पढ़ोगे तो वहां पर इन टॉपिक्स का काम आएगा, because that is a very basic thing. तो स्टार्ट करते हैं बेसिक से पढ़ना बच्चों। सबसे पहले मैंने हेडिंग दी हुई है कि कॉन्सेप्ट समझना है। कौन सा कॉन्सेप्ट समझना है बच्चों? कि एक हैप्लॉइड सेल क्या होता है और एक डिप्लॉइड सेल क्या होता है। ठीक है, हैप्लॉइड सेल और डिप्लॉइड सेल हम हमेशा बचपन से रटते हुए आ रहे हैं बच्चों कि हैप्लॉइड और डिप्लॉइड होते क्या हैं। अब हमें विथ रिस्पेक्ट टू क्रोमोसोम समझना है, ठीक है, विथ रिस्पेक्ट टू क्रोमोसोम समझना है। जैसे सेकंड, तो हैप्लॉइड हम कब बोलते हैं बच्चों? हैप्लॉइड हम तब बोलते हैं जब हमारे पास जितने भी क्रोमोसोम है they are present in a single set. जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पर ड्रॉ करूं एक chromosome, that is chromosome number 1, मैंने यहां पर कितना सेट ड्रॉ किया है बच्चों? सिर्फ एक। तो कोई भी cell if it is represented by a single set of chromosome then that particular cell will be called as haploid. तो मैं हैप्लॉइड को क्या लिख सकती हूं? Single Single set of chromosome. और बच्चों पिछले क्लास में जब हमने सेल वाला चैप्टर पढ़ा था, सेल वाले Lecture में हमने पढ़ा था कि जो एक क्रोमोसोम होता है that can be present in the form of monad और डायाड, पढ़ा था ना? तो थोड़ा सा अपने टेप को रिवाइंड करो और याद करो कि मोनाड और डायाड क्या होते हैं। ये हमने बनाया हुआ है, यहाँ पर तुम्हें एक सिंगल रॉड लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है। तो जब एक सिंगल रॉड लाइक स्ट्रक्चर दिखता है बच्चों, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं monad chromosome. This is what? This is monad chromosome. And how many chromatid is there? Single chromatid है ये भी क्रोमोसोम, बट कैसा? मोनाड। और कितनी क्रोमैटिड है? सिंगल क्रोमैटिड। ठीक है, अब तुम देखो यहां पर क्या हो रहा है, जब इसी मोनाड क्रोमोसोम का क्या हो जाए, रेप्लिकेशन। रेप्लिकेशन में क्या होता है, डीएनए की कॉपी बन जाती है, है ना, डीएनए रेप्लिकेट कर जाता है, कॉपी बना लेता है। तो देखो ये वाला सो पहले से मौजूद था, ये जो डीएनए का धागा है वो पहले से तुम्हें दिखाई देगा। जो अब ये बन रहा है that is a replicated thread. क्या है? Replicated thread. और इससे हो क्या रहा है, अब तुम्हें कितने रॉड लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं? दो, एक रेड वाला और एक पिंक वाला। दो रॉड लाइक स्ट्रक्चर दिखने का मतलब क्या है, हम इसको क्या बोलेंगे? अब ये जो क्रोमोसोम लिखा हुआ है ना, दिस इज डायाड क्रोमोसोम। क्या है बच्चों ये? डायाड क्रोमोसोम। तो बहुत सारे बच्चे पहले सोच रहे होंगे कि हम मोनाड क्यों पढ़ रहे हैं। जनरली रेप्लिकेशन से पहले तुम्हें हर क्रोमोसोम इसी तरीके से दिखाई देगा, पर जब एक क्रोमोसोम का रेप्लिकेशन हो जाता है तो मोनाड से वो किस में कन्वर्ट हो जाते हैं? डायाड में। मोनाड के पास कितना क्रोमैटिड है? दो। डायाड के पास हम कितना बोलेंगे chromatid? They have two chromatids, they have two chromatids. अब देखो कौन कौन से क्रोमैटिड है। This is chromatid number 1, this is chromatid number 2। जब दो क्रोमैटिड्स सेम सेंट्रोमियर शेयर करें, सेम करें ना सेंट्रोमियर शेयर, तो हम ऐसे क्रोमैटिड्स को क्या बोलते हैं बच्चों? हम ऐसे क्रोमैटिड्स को बोलते हैं सिस्टर क्रोमैटिड्स। क्या बोलते हैं? सिस्टर क्रोमैटिड्स। ठीक है, सो यस, तो हमने पढ़ा था बच्चों कि जो क्रोमोसोम होता है अगर वो सिंगल रॉड में प्रेजेंट हो, एक ही क्रोमैटिड हो, that is said to be monad. और यहां पर चाहे तो मोनाड देख लो, या जब हम डायाड भी पढ़ेंगे बच्चों तो यहां पर मैंने अगर एक ही सेट ड्रॉ किया होगा तो that will be called as haploid. अगर डिप्लॉइड की बात मैं करूं तो डिप्लॉइड में देखो what I am gonna do, see यहां पर भी मैं क्रोमोसोम वन बना रही हूं, बट यहां पर क्रोमोसोम वन के मैं कितने सेट बना रही हूं? यहां पर क्रोमोसोम वन के मैं दो सेट बना रही हूं। और अगर हमारे सेल के अंदर every chromosome is present in two sets या पेयर या जोड़े में मौजूद हो, that particular cell will be called as diploid cell. जैसे हम अपनी बात करें बच्चों, याद करो हमने कैरियोटाइप भी पढ़ा था ह्यूमंस का सेल यूनिट ऑफ लाइफ में। थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाओ, कैरियोटाइप को याद करो, तो हमने वहां पर देखा था हमारे पास जितने भी क्रोमोसोम हैं, चाहे वो सेक्स क्रोमोसोम हो चाहे वो नॉर्मल ऑटोसोम्स हो, वो किस फॉर्म में थे? सेट्स के फॉर्म में थे, पेयर के फॉर्म में थे। क्यों? Because we were a diploid organism, not we were, we are a diploid organism, जहां पे हमारे पास जितने भी सेल हैं उन सेल के अंदर जितने भी क्रोमोसोम्स हैं they are present in sets और पेयर्स। तो यहां से हमें बात समझ में आई, हैप्लॉइड का मतलब यहां पर एक क्रोमोसोम एक ही सेट में होगा, यहां पर देखो क्रोमोसोम वन जोड़े में मौजूद है, इसलिए यहां पर वर्ड आ रहा है डाई, ठीक है, यहां से रिलेट करना है। तो हम जैसे फॉर्मूला लिखते हैं ना बच्चों फिजिक्स में बहुत सारे, यहाँ पर भी हमें कुछ बाय कन्वेंशन कुछ तरीके लिखने हैं। जैसे अगर हमें एक सेल को, एक हैप्लॉइड सेल को डिनोट करना होता है तो हम क्या लिखते हैं बच्चों, यहाँ पर क्या है, एक ही रॉड है, एक ही क्रोमोसोम है, तो हम इसको डिनोट करते हैं एन से। और हमें पता है क्रोमो-, क्रोमोसोम के अंदर क्या होता है, डीएनए का धागा ट्विस्टेड फॉर्म में, जिसको हम डीएनए थ्रेड या क्रोमोनिमाटा बोलते हैं, है ना बच्चों। तो ये जो तुम्हें थ्रेड दिखाई दे रहा है वो कितना दिखाई दे रहा है, ठीक है, एक, तो हम इसको क्या बोलते हैं, सी। तो हम इसको क्या बोलते हैं बच्चों, N is equals to number of chromosome. N क्या है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम, और एक ही क्रोमैटिड है, एक ही रॉड दिखाई दे रहा है, तो वो तुम्हारा क्या दर्शाता है, डीएनए का कंटेंट। तो सी क्या डिनोट करता है बच्चों, डीएनए का कंटेंट। जैसे हम आलू प्याज के लिए मेजरमेंट्स यूज करते हैं ना, कितने किलो है कितने ग्राम है, सिमिलरली हमारे सेल के अंदर डीएनए भी मेजर कर सकते हैं in the form of, measured in the form of, in the form of picogram, in the form of picogram, जिसका एब्रीविएटेड वर्जन होता है बच्चों पीजी। क्या होता है, पीजी, ठीक है। यहां पर देखो डिप्लॉयड में, डिप्लॉयड में तुम्हें कितने क्रोमोसोम्स के सेट दिख रहे हैं, दो, तो हम यहां पर लिखते हैं एक डिप्लॉयड सेल को अगर बाय कन्वेंशन लिखना हो तो हम लिखेंगे टू एन। कितने रॉड लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं, अभी भी यहाँ पर मोनाड फॉर्म में ही है, बट दो हैं क्योंकि पेयर में है, तो हम उसको क्या लिखते हैं, टू सी। तो बाय डिफॉल्ट एक हैप्लॉइड सेल को डिनोट किया जाता है एन सी से और डिप्लॉयड सेल को डिनोट किया जाता है टू एन टू सी से। अब थोड़ा सा और इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ने की कोशिश करते हैं बच्चों, क्योंकि मुझे पता है बहुत सारे बच्चों को अभी भी हैप्लॉइड और डिप्लॉयड कॉन्सेप्ट में परेशानी होती है। तो क्यों ना फिर से थोड़ा सा एक और चीज अपना थोड़ा सा ब्रॉड करते हैं, ठीक है। वही एग्जाम्पल लेती हूँ बट दूसरे तरीके से, और आपको सोचना है अपने मन में जैसे मैं चार सेल बनाने जा रही हूं, मैं बनाने जा रही हूं चार सेल बच्चों, A cell, B cell, C cell and D cell, ठीक है। आपने बताना है इसमें से कौन कौन से सेल, बताओगे तो नहीं, obviously you have to think कि कौन कौन से हैप्लॉइड ड्रॉ कर रही है मैम और कौन कौन से डिप्लॉइड ड्रॉ कर रही हैं। जैसे ए सेल में what I am gonna do, this is chromosome 1, B cell में, सी सेल में और डी सेल में क्रोमोसोम्स बना दिए हमने। अब आपको सोचना है बच्चों कि कौन कौन से डिप्लॉयड होंगे और कौन कौन से हैप्लॉइड होंगे। नंबर भी लिख लो सो that कोई परेशानी ना हो, ठीक है। अब यहां पर देखो बच्चों, ए सेल में तो मैं क्रोमोसोम 1 के कितने सेट्स दिखाई दे रहे हैं? एक। दैट मीन्स ये कैसा सेट है, ये कैसा सेट है बच्चों? हैप्लॉइड। अब एक चीज बताओ, तुमने क्या सोच के रखा होगा? तुमने इसको शायद डिप्लॉइड सोच के रखा होगा। क्यों? क्योंकि तुम्हें दो क्रोमैटिड्स दिखाई दे रहे हैं। ये तो हमने कहीं कंसेप्ट पढ़ा ही नहीं ना बच्चों। हमने क्या ये कॉन्सेप्ट पढ़ा कि दो क्रोमैटिड होंगे तो डिप्लॉइड होगा? नहीं, हमने पढ़ा था जब एक क्रोमोसोम के दो सेट्स होंगे तो वो डिप्लॉइड होगा। तो अगर तुमने इसको डिप्लॉइड सोचा हुआ है बच्चों तो ये गलत है, ठीक है। क्यों? क्योंकि क्रोमोसोम 1 यहां पर तुम्हें एक ही सेट में दिखाई दे रहा है, तो ये भी कैसा सेल है? हैप्लॉइड। अब तुम सोच रहे होगे मैम कि मैम आपने ये वाले को भी हैप्लॉइड बताया, ये वाले को भी हैप्लॉइड बताया। बिल्कुल बच्चों, क्यों? क्योंकि इसमें भी क्रोमोसोम 1 सेट में है और इसमें भी क्रोमोसोम 1 सेट में है। तो डिफरेंस क्या है मेरे बच्चों? डिफरेंस ये है कि यहाँ पर ये वाला जो क्रोमोसोम है वो मोनाड फॉर्म में है, मोनाड फॉर्म में, और यहाँ पर ये वाला किस फॉर्म में है? डायाड फॉर्म में। मैंने आपको पिछले लेक्चर में, क्योंकि मैंने आपको इसलिए बोला था बच्चों बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि उन सारी चीजों का हम इस्तेमाल इस चैप्टर में करेंगे, है ना, तो थोड़ा सा ध्यान से सोचो। तो हमने पढ़ा था तुम रिप्रेजेंटेशन हैप्लॉइड या डिप्लॉइड की किसी भी वे में कर सकते हो। एक्चुअली होता क्या है, मोनाड आपको तब दिखाई देता है सेल के अंदर जब सेल का रेप्लिकेशन नहीं हो रखा है। जब इसी सेल को हम किस में भेज देंगे? सेल रेप्लिकेशन में, Cell Division में, और इस सेल का जब डीएनए का रेप्लिकेशन होगा तो तुम्हें वही चीज, यही क्रोमोसोम किस फॉर्म में दिखाई देगा? इस फॉर्म में। तो ये जो ग्रीन धागा बनाया है बच्चों, that is nothing, that is just the replicated version, replicated chromosome, ठीक है। अब हमने इसको हैप्लॉइड और हैप्लॉइड तो लिख दिया, कंटेंट वाइज कैसे लिखेंगे? जैसे यहां पे भी क्रोमोसोम 1 के कितने सेट हैं? एन। यहां पे भी क्रोमोसोम 1 के हैं तो एक ही सेट एन, बट यहां पर एक ही रॉड है तो सी, यहां पर दो रॉड दिखाई दे रहा है तो क्या हो गया? Two C. That means replication के बाद कंटेंट डबल हो रहा है बट नंबर सेम ही रह रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है।
अब यहां पर आते हैं, यहां पर ये क्या है बच्चों, ये एक डिप्लॉयड सेल है, लिख लो। क्यों डिप्लॉयड सेल है? क्योंकि हमने अभी कंसेप्ट डेवलप किया था अपने दिमाग में कि अगर एक क्रोमोसोम सेट्स में मौजूद हो तो डिप्लॉयड है। यहां पर भी देखो बच्चों, क्रोमोसोम वन का एक सेट ये रहा, एक सेट ये रहा, यहां पे भी दो सेट है तो ये भी क्या होगा, डिप्लॉयड होगा। फटाफट सोच लिया हमने, लिख लिया। अब ये तो हमने समझ लिया है, अब इनका अगर हम नंबर्स के फॉर्म में लिखें तो यहां पर दो हैं तो टू एन, यहां पे भी दो सेट हैं तो टू एन, है ना। यहां पर दो रॉड्स हैं टू सी, यहां पर कितने हैं, एक दो तीन चार, दैट मीन्स फोर सी। तो हुआ क्या है, जब ये सेल रेप्लिकेशन के अंदर गया है बच्चों, किसके अंदर, सी वाला सेल जब रेप्लिकेशन के अंदर जाता है तो वो किस तरीके से दिखाई देगा, इस तरीके से दिखाई देगा। रेप्लिकेशन से पहले चाहे ये वाला देखो चाहे ये वाला देखो, मोनाड फॉर्म में है। रेप्लिकेशन के बाद दोनों किस फॉर्म में कन्वर्ट हो चुके हैं, डायाड फॉर्म में। सिंपल है, ठीक है। सो यही मतलब होता है कॉन्सेप्ट का ऑफ हैप्लॉइड एंड डिप्लॉइड। अब हम चलेंगे बच्चों टुवर्ड्स द इंट्रोडक्टरी सेक्शन कि एक Cell Cycle होती क्या है। पहली बात, जरूरत क्या है सेल को साइकिल में रहने की। दूसरी बात कि जरूरत क्या है सेल को डिवीजन करने की। अगर याद करो बच्चों तो हम किससे बने हैं, स्पर्म और गैमीट के फ्यूजन से। स्पर्म और गैमीट का फ्यूजन होता है तो बच्चों एक जाइगोट बनता है which is a single cell. अगर वो सिंगल सेल जाइगोट में डिवीजन ना हुई होती तो क्या हम इतने मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बन पाते? नहीं ना। तो Cell Division जरूरी है, ठीक है, हम जैसे ऑर्गेनिज्म को बनाने के लिए। और जब सेल डिवाइड करता है ना बच्चों, तो डिवीजन कैसे करेगा? डिवीजन के लिए उससे पहले उसको तैयारी करनी पड़ेगी ना। उस तैयारी में क्या आ जाता है? उस तैयारी में ग्रोथ आ जाती है। क्या आ जाती है? ग्रोथ आ जाती है। तो पर्टिकुलरली जब एक सेल को डिवाइड करना है तो उससे पहले वो और भी बहुत सारे काम करता है, अपने आप को ग्रो करवाता है। तो वो सारी चीजें हमें इस चैप्टर में डिस्कस करनी है। आओ स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले लिखते हैं बच्चों, सबसे पहले लिखते हैं कि सेल का क्या-क्या फंक्शन हो सकता है। सेल का क्या-क्या फंक्शन हो सकता है? तीन फंक्शन हो सकते हैं। सेल ग्रोथ, क्योंकि बच्चा अगर डिवीजन करना है तो उसको ग्रोथ करनी पड़ेगी, अपने आप को बड़ा करेगा, देन ओनली वो डिवाइड करेगा। वो हम सब देखेंगे ग्रोथ कैसे होती है। और क्या कर सकता है बच्चों? सेल डिवाइड करता है। सेल क्या करता है? डिवाइड करता है। जैसे हम अपनी बात करें, हम अपनी बात करें, हम किससे बने हैं? हम बने हैं एक सिंगल सेल्ड जाइगोट से। किससे? Single cell zygote. Single cell zygote में क्या हुआ है? डिवीजन। और इस डिवीजन के बाद तुम्हें मिल रहे हैं हम जैसे मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म।
अब इसी चैप्टर में हमें पढ़ना है बच्चों कि हमारे अंदर कौन कौन सी डिवीजन पॉसिबल है या प्लांट्स के अंदर कौन कौन सी डिवीजन पॉसिबल हो सकती है। दो पर्टिकुलरली डिवीजन पॉसिबल होते हैं बच्चों, पढ़ा होगा शायद mitosis and meiosis, that we will discuss further, ठीक है। बट यस, डिवीजन होता है तब हम जाकर के मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बनते हैं। तो हमने देख लिया सेल ग्रो हो सकती है, ठीक है। और क्या फंक्शन हो सकता है एक सेल का? सेल डिवाइड कर सकता है। और क्या फंक्शन हो सकता है बच्चों एक सेल का? Cell can undergo differentiation, cell can undergo differentiation. अब ये एक नया वर्ड है आपके लिए। डिफरेंशिएशन का मतलब क्या होता है बच्चों? डिफरेंशिएशन का मतलब होता है स्पेशलाइजेशन। क्या मतलब होता है यार? स्पेशलाइजेशन। जैसे थोड़ा सा अच्छा सोचते हैं, ठीक है, सबका अच्छे अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो गया है। अभी जो आप डिग्री लेने जा रहे हो शुरुआत में बच्चों, दैट इज एमबीबीएस, वो तो सभी कर रहे हैं, उस दैट इज नॉट स्पेशलाइजेशन। बट कल को एमबीबीएस की डिग्री खत्म करने के बाद, साढ़े पांच साल का कोर्स खत्म करने के बाद, you will take admission in your post graduate. उसके बाद कुछ लोग सुपर स्पेशलाइजेशन में जाते हैं। वैसे पीजी में आप स्पेशलाइज हो जाते हो, आपको एनेस्थीसिया में जाना है, डर्मेटोलॉजिस्ट में जाना है, गाइनी ऑप्स में जाना है, तो you are being specific, specific हो रहे हो ना, स्पेशलाइज हो रहे हो कि आपको इस पर्टिकुलर फील्ड में ही काम करना है। सिमिलरली हमारे पास कितने मल्टीपल सेल्स हैं, हर सेल का अपना एक काम है, डिवीजन ऑफ लेबर है। तो एक सेल, जैसे हम अब नर्व सेल की बात करें, नर्व सेल अपना काम कर रहा है, क्या? नर्व इंपल्स को कंडक्ट करा रहा है। हार्ट सेल अपना काम कर रहा है, स्किन सेल अपना काम कर रहा है प्रोटेक्शन का, इजंट इट? सिमिलरली बच्चों, एक सेल डिफरेंशिएशन में चली जाती है, डिफरेंशिएट कर जाती है स्पेशलाइज होने के लिए। और जैसे अभी हमने डिस्कस किया स्पेशलाइज क्यों, एक स्पेसिफिक चीज को करने के लिए, तो सेल स्पेशलाइज क्यों होता है? To perform, to perform specific function, to perform specific function. तो ये एक तीन सेल का काम है बच्चों, और इसमें, इस चैप्टर में हमें यही डिस्कस करना है कि एक सेल डिवाइड कैसे करता है और कब वो डिफरेंशिएशन में चला जाता है, ठीक है। यहाँ पे तो मैंने सिर्फ डिवीजन लिख करके छोड़ दिया, बट ये डिवीजन पर ही पूरा का पूरा चैप्टर हमें पढ़ना है, ठीक है। तो ये हो गया बेसिक। उसके बाद बच्चों अगर हम एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की बात करें, याद करो रुडोल्फ विर्चो ने क्या बात कही थी। रुडोल्फ विर्चो ने एक बात कही थी कि जो भी नया सेल्स बनता है वो कहाँ से बनता है? प्री एग्जिस्टिंग सेल से, जिसका हमने एग्जाम्पल भी पढ़ा था कि एक मान लो ये क्या है, ये है अमीबा। अमीबा क्या है बच्चों? अमीबा एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है। क्या है बच्चों? एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है। तो जब एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म डिवाइड करते हैं ना, मान लो ये डिवाइड किए, तो डिवीजन के बाद what you will get, you will get two daughter cell, बना दिया daughter amoeba. This is what, two daughter cell of amoeba. तो हम क्या कह रहे हैं इसको, हम कह रहे हैं कि इसने डिवाइड किया, ठीक है, दिस इज डिवीजन।
ठीक है, इनके में जो डिवीजन हो रही है हम उसको क्या बोलते हैं? That is termed as reproduction. क्यों? क्योंकि ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, इनके पास एक ही सेल है ले दे करके, है ना। और एक और चीज देखो, जब रिप्रोडक्शन हुआ इनका थ्रू Cell Division तो इनके नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज हो गए। और बच्चों हम कहते हैं कि जब नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज होती है तो क्या हो जाता है? ग्रोथ। तो हम क्या ये नहीं कह सकते कि एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जब रिप्रोड्यूस करता है तब ग्रो भी कर जाता है? दैट मीन्स एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के लिए जो रिप्रोडक्शन है वो किसके बराबर है? वो है ग्रोथ के बराबर। किसके बराबर है? ग्रोथ के बराबर। वैसे चाहे यूनिसेलुलर हो चाहे हम मल्टी सेलुलर हो, ग्रोथ और रिप्रोडक्शन एक हमारा कैरेक्टरिस्टिक है। क्या है हमारा कैरेक्टरिस्टिक है? तुम कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म देख लो, ठीक है, लिविंग ऑर्गेनिज्म का काम है क्या करना? रिप्रोड्यूस करना, अपने तरीके के बच्चों को या ऑफस्प्रिंग्स को जनरेट करना, इजंट it? इसीलिए एनसीईआरटी ने एक लाइन लिखी हुई है, इसीलिए एनसीईआरटी ने लाइन लिखी हुई है कि जो ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन है, ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन है, they are what? They are characteristic, characteristic of living organism. अच्छा, तुम लोग ना कुछ बच्चे डाउट कर रहे होगे अपने मन में, क्योंकि मन में बहुत सारे डाउट आते हैं हमारे बच्चे मन के सच्चे, है ना, कि यार मैम आपने बोला कि रिप्रोडक्शन तो हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का है, यार मैंने सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म लिखा है, ऑल नहीं लिखा है, क्योंकि आपको पता है देर आर सर्टेन ऑर्गेनिज्म जो रिप्रोड्यूस नहीं करते, तो हम सिर्फ एक कैरेक्टरिस्टिक पढ़ रहे हैं, यहाँ पर हम एक्सेप्शन डिस्कस नहीं कर रहे, वो सब हम डिस्कस करेंगे जब हम लिविंग वर्ल्ड पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये हमारा पहला पैराग्राफ है एनसीईआरटी का जिसमें इन्होंने ये सारी बातें कही हैं। अब हम बात करते हैं बच्चों, कहानी तो समझ ली, अब हम सीधा आ जाते हैं कि एक Cell Cycle होती क्या है। बट मैं आपको उससे छोटा सा पहले एक ब्रीफ दे देती हूँ कि यार थोड़ा समझते हैं। क्या समझा हमने? हमने एक बना लिया है सेल। कैसा सेल बनाया है हमने बच्चों? यूकैरियोटिक सेल। तो यूकैरियोटिक सेल में चलो एब्सोल्यूट जो एक चीज होती है जो सबके पास होगी वो क्या होगी? सेल मेम्ब्रेन, वो बना लेते हैं, है ना। उसके बाद अगर हमने यूकैरियोटिक सेल बनाया है तो बच्चों क्या होगा? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होगी, और इस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर इनका जेनेटिक मटेरियल होगा, ठीक है, दैट इज डीएनए। अब यहां पर देखो बच्चों, अभी मैंने क्या किया है, क्रोमैटिन के फॉर्म में दिखाया है, क्योंकि अभी ये डिवाइड नहीं कर रहे हैं, ठीक है, डिवाइड नहीं कर रहे हैं क्रोमैटिन। अब होगा क्या बच्चों, सबसे पहले, सबसे पहले हमने पढ़ा कि जो चीज डिवाइड होने वाली होती है वो सबसे पहले अपने आप को ग्रो करती है। जैसे यार शादी है तो शादी आज से छह महीने बाद है, सात महीने बाद है, तो शादी वाले दिन तो हम शेरवानी और लहंगा खरीदने नहीं जाएंगे, है ना। तैयारी पहले से शुरू होती है, बहुत सारी प्रिपरेशन चलती है। तो Cell Division होने से पहले, यहाँ पे डिवीजन आपको दिखाई दे रहा है, दो डॉटर सेल बन के आ गई हैं, बट डिवीजन होने से पहले वो करते हैं तैयारी। और तैयारी का मतलब हमारा किससे है? तैयारी का मतलब हमारा ग्रोथ से है। तो होगा क्या, अब होगी बच्चों सेल की ग्रोथ। तो आपको डायग्राम से ही समझ में आ रहा होगा बच्चों कि जो न्यूक्लियस की साइज है, ये वाला बीच वाला क्या था, ये था न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस की साइज देखो इंक्रीज हो चुकी है, हो चुकी है ना इंक्रीज। और ये जो क्रोमैटिन है ना, इसका कंटेंट भी बढ़, बढ़ चुका होगा, लेकिन वो अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे, वो हम आगे डिस्कस करेंगे, क्योंकि ग्रोथ के टाइम प्रिपरेशन में सब कुछ हो रही है, साइज वगैरह सब कुछ बढ़ रहा है। तो देखो न्यूक्लियस की साइज बड़ी हो गई, ओवरऑल सेल की साइज बड़ी हो गई, यहां पर जो साइटोप्लाज्म का कंटेंट था और यहां पर जो साइटोप्लाज्म का कंटेंट था वो देखो क्या हो रहा है, यहां पर बढ़ चुका है, है ना। तो इन्होंने सारा अपना तैयारी कर लिया है। जब ये सारी कुछ तैयारी हो जाएगी बच्चों, तो अल्टीमेटली एक सेल क्या कर जाता है, डिवीजन में चला जाता है, एक सेल कर जाता है डिवाइड। और डिवीजन के बाद what you will get, you will get बच्चों two daughter cell. What you will get, you will get a two daughter cell with their own genetic material and with their own nucleus. तो देखो यहां से भी रुडोल्फ बच्चों की बात प्रूफ हो गई कि जो दो नए सेल बन के आ रहे हैं, they are coming from pre existing cell, जिसको हम बोलते हैं ओमनी सेलुला ई सेलुला। एक डिवीजन से पहले जो जो तैयारी चली है उसको बहुत हमने ब्रीफ में डिस्कस किया है, इसको सब कुछ हम डिटेल में भी डिस्कस करने वाले हैं जब हम असली में Cell Division पढ़ेंगे, ठीक है। अब ये दो डॉटर सेल जो डिवाइड करके निकले हैं, अगर ये दोबारा से डिवीजन में आ जाए बच्चों, साइकिल को घुमा दें, तो वो बन जाती है हमारी Cell Cycle, और इसी को हम बोलते हैं cell cycle and cell division. जो एक चीज गौर करने वाली है बच्चों कि जब आप आगे पढ़ोगे तो आप ये पढ़ते हो कि डीएनए का रेप्लिकेशन एक पर्टिकुलर फेज में ही होता है, ठीक है, एस फेज में आप पढ़ोगे, ठीक है। बट बच्चों जो साइटोप्लाज्म की ग्रोथ हो रही है वो यहां पर भी हुई, यहां पर भी थोड़ी बहुत होगी, बढ़ा हुआ साइटोप्लाज्म दिखा रहा है। इसीलिए बच्चों हमारी एनसीईआरटी लिखती है कि इंक्रीज इन साइटोप्लाज्म, इसका मतलब बच्चों इंक्रीज है, that increase in cytoplasm is continuous process. कैसा प्रोसेस बच्चों? कंटिन्यूअस प्रोसेस, दैट मींस वो थ्रू आउट चलता है, वो स्पेसिफिकली एक फेज में नहीं चलता, that is throughout, continuously, continuous throughout, ठीक है। तो ये हमने एक चीज पढ़ी कि बच्चों क्या होता है बेसिकली कि Cell Division से पहले हो जाएगी सेल ग्रोथ, जिसमें सेल का साइटोप्लाज्म का कंटेंट भी इंक्रीज होगा, ओवरऑल सेल की साइज भी इंक्रीज होगी और न्यूक्लियस का साइज भी इंक्रीज होगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे बच्चों, चलो अब डिफाइन कर लेते हैं, बहुत देर से हम समझने की कोशिश करेंगे Cell Cycle क्या है। Now let's define that what is cell cycle. ये देखो बच्चों साइड में एनसीईआरटी का भी डायग्राम बना हुआ है, है ना।
तो आओ चलो डिस्कस करते हैं सेल की साइकिल को। तो अगर हम एनसीईआरटी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग जाएं तो एनसीईआरटी लिखती है हमारी कि ये सीक्वेंशियल इवेंट है। ये क्या है बच्चों? It is a sequential event in which, अच्छा इसको सीक्वेंशियल इवेंट क्यों बोला गया? क्योंकि जितने भी इवेंट्स आप पढ़ने वाले हो बच्चों वो सारे उसी सीक्वेंस में होंगे। ऐसा नहीं कि कोई आगे पीछे हो सकता है, नहीं, that has to be in a synchronized thing, that has to be in that particular sequence. जैसे फॉर एग्जाम्पल हम अपने स्कूल टेस्ट की बात करें यार, तो हमारे में स्कूल में सबसे पहले यूनिट टेस्ट होते हैं, है ना, वीकली टेस्ट होते हैं, जैसे किसी किसी के यूनिट होते होंगे, किसी किसी में वीकली टेस्ट होते होंगे, बट होते तो हैं, भले चाहे चीटिंग करके पास हो या किसी भी तरीके से पास हो, टेस्ट तो हम देते ही हैं। टेस्ट के बाद क्या आता है? यूनिट टेस्ट के बाद हमारा आता है हाफ ईयरली, जिसको तुम कह लो term 1। अब थोड़ा सा पैटर्न चेंज हो गया है, बट पुराने जमाने की बात करें, तुम अपने छोटे क्लासेस की बात करो, हाफ ईयरली, हाफ ईयरली के बाद फिर वो यूनिट टेस्ट ले लेते हैं, यूनिट टेस्ट 2, उसके बाद that is, that is followed by a final exam, है ना। सो उसी सीक्वेंस में होता है, ऐसा तो है नहीं कि फाइनल पहले ले लेंगे, हाफ ईयरली बाद में लेंगे, है ना। तो जिस तरीके से हमारे टेस्ट एक पर्टिकुलर सीक्वेंस फॉलो करते हैं, हमारा सेल भी पर्टिकुलर सीक्वेंस को फॉलो करके फिर डिवाइड होकर के निकलता है in a two daughter cell. ठीक है, जब जब एक सेल डिवाइड करेगा it will result in the formation of a two daughter cell. तो लिखो सीक्वेंशियल इवेंट है in which number one, number one क्या लिखेंगे हम? Synthesis of, synthesis of constituents of cell, constituents of cell. Constituents of cell का मतलब क्या होता है? कॉन्स्टिट्यूएंट्स का मतलब सेल के अंदर का जो सामान है। जैसे सेल के अंदर क्या-क्या सामान हो सकता है? उनका गोल्जी, क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया, बहुत सारे प्रोटीन्स, है ना। तो वो सारे के सारे चीजों की सिंथेसिस होती है। ठीक है, और क्या होता है बच्चों? डुप्लीकेट सेल अपना क्या करता है? अपने जीनोम को डुप्लीकेट करता है, डुप्लीकेट इट्स जीनोम। जीनोम का मतलब यहां से क्या है बच्चों? डीएनए से है। क्या है? डीएनए से। ठीक है, सिंथेसाइज किया जितने भी सेल ऑर्गेनेल है, कॉन्स्टिट्यूएंट्स होता है, डीएनए को डुप्लीकेट किया, रेप्लिकेट किया, उसके बाद eventually, eventually get divided, get divided into two daughter cell. Mitochondria दो दो कर लिया, सेंट्रियोल दो दो कर लिया, मतलब सेंट्रोसोम दो कर लिया, क्लोरोप्लास्ट दो कर लिया, गोल्जी दो कर लिया, न्यूक्लियस दो कर लिया, साइटोप्लाज्म बहुत सारा कर लिया। तो ये सब करने के बाद वो इवेंचुअली दो डॉटर सेल में पहले जो भी सामान बनाया ना उनको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देता है और दो डॉटर सेल में फिर डिवाइड करके बाहर आ जाता है। तो देखो क्या लिखा हुआ है, eventually get divided into two daughter cell. तो इस तरीके से हम एक पर्टिकुलर सेल साइकिल को डिफाइन करते हैं। जैसे यहाँ पर देखो लिखा भी हुआ है, अभी आपने ये सारा कुछ पढ़ा नहीं है तो हम इस पर अभी चर्चा नहीं करेंगे, but this is a particular cycle. अच्छा, फिर आप एनसीईआरटी पढ़ोगे ना बच्चों तो क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है पहली बात कि ये सीक्वेंशियल इवेंट होता है, जो हमने यहाँ पर मेंशन कर दिया that this is a sequential event, है ना। उसके बाद, उसके बाद एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कि जितने भी प्रोसेस हैं that are coordinated, obviously coordinated होंगे ना बच्चों, Cell Division है, बट अगर सेल की ग्रोथ नहीं हुई तो क्या डिवीजन हो सकता है? नहीं हो सकता। अगर डीएनए को डुप्लीकेट करना है, मतलब डीएनए को, सॉरी, सेल को डिवाइड करना है तो डीएनए डुप्लीकेशन चाहिए ना, बिना डीएनए डुप्लीकेशन के सेल कैसे डिवाइड कर लेगा? माइटोकॉन्ड्रिया सेल के पास एक ही है, पहले दो तो बनाए तभी तो दो डॉटर सेल में डिवाइड करेगा, एक को एक में भेजेगा माइटोकॉन्ड्रिया को, एक माइटोकॉन्ड्रिया को दूसरे में भेजेगा, तो obviously they are in coordinated manner. तो ये याद रखना है कि जो Cell Cycle है वो सीक्वेंशियल इवेंट के साथ साथ it is a coordinated event, और ये कैसा है, that is genetically controlled. यार हर चीज को कंट्रोल की जरूरत पड़ती है, चाहे तुम गाड़ी देख लो चाहे हमारा शरीर देख लो, हमारे शरीर को भी कंट्रोल की जरूरत है। पहले जूलॉजी में पढ़ोगे that is neural control, isn't it. हमारी गाड़ी को भी बहुत चीजों की कंट्रोल चाहिए, है ना, इजंट इट। सिमिलरली बच्चों एक सेल को डिवाइड करना है, साइकिल में रहना है, that is also determined by a gene, that is why it is said to be a genetically control mechanism. तो ये हो गया हमारा बच्चों Cell Cycle. अब हम डिस्कस करेंगे कि क्या Cell Cycle सारे ऑर्गेनिज्म में एक ही ड्यूरेशन का रहेगा? नहीं। जो Cell Cycle की बच्चों ड्यूरेशन है ना, यस, जो Cell Cycle की ड्यूरेशन होती है वो ड्यूरेशन वेरी करती है, वेरी करेगी from organism to organism, organism to organism, and it will also vary from cell to cell. अब हमारे शरीर में बहुत सारे सेल हैं, सबका जो मैकेनिज्म है that is different, isn't it. Organism चाहे हम अपनी बात करें चाहे किसी और ऑर्गेनिज्म की बात करें, उनका जो Cell Cycle का ड्यूरेशन है वो वेरी करेगा। जैसे हमारी एनसीईआरटी ने दो एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, फटाफट लिख लेते हैं, फटाफट लिख लेते हैं। सेल ड्यूरेशन का यहाँ पर डब्बा बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखते हैं कि ह्यूमन सेल को डिवाइड करने में कितना वक्त लगता है। एक ह्यूमन सेल का जो ड्यूरेशन होता है Cell Cycle का बच्चों, दैट इज 24 आवर्स, और ईस्ट का जो ड्यूरेशन होता है बच्चों दैट इज 90 मिनट। अच्छा, हम अभी बोल रहे थे कि सेल टू सेल वेरी करता है और यहाँ पर हम जाकर के स्पेसिफिक हो गए यार ह्यूमन सेल 24 आवर है, ये बात समझ में नहीं आई। तो बच्चों जो हम ह्यूमन सेल की बात करते हैं, हमारे पास बहुत सारे सेल है और जहां पर उनका ड्यूरेशन वेरी कर सकता है। ये हम जब बाहर एक ह्यूमन सेल को आर्टिफिशियली इन विट्रो मीडियम में कल्चर करके देखते हैं तो हमें जो टाइम पता चला है दैट इज 24 आवर। और एनसीईआरटी भी लिखती है, इसलिए हम मान के चलते हैं कि लगभग लगभग एक ह्यूमन सेल को डिवाइड करने में 24 घंटे लगते हैं और एक ईस्ट को डिवाइड करने में 90 मिनट लगते हैं। तो यहां से भी बात प्रूफ होती है कि जो ड्यूरेशन होता है वो ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म बच्चों वेरी करेगा। ठीक है, तो अब चलते हैं बच्चों, अब हम डिस्कस करेंगे what are the different phases of cell cycle. Cell cycle ऐसे तो हो नहीं गई कि बोल दिया कि सेल गया साइकिल में, डिवाइड करके बाहर आ गया, है ना। उसके लिए हमें पढ़ने पड़ेंगे बच्चों फेजेस। तो दो फेज हमें पर्टिकुलरली पढ़ने हैं, दो फेज हमें पर्टिकुलरली पढ़ने हैं। पूरा का पूरा Cell Cycle डिवाइडेड होता है इंटरफेज और एम फेज में। किसमें बच्चों? Interphase and M phase. यहाँ पे एक साइकिल भी बना लेते हैं, छोटी सी, छोटी सी बनाई है, ठीक है। अब इस साइकिल को चलो डिवाइड करते हैं। तो जब हम डिवाइड करेंगे तो आपको डिवीजन से ही समझ में आएगा कि ज्यादातर हिस्सा कौन ऑक्यूपाई कर जाता है। दो हिस्सा बनाएंगे, एक आई और एक एम। तो ये पूरा का पूरा Cell Cycle है, ये एक सेल है, दिस इज अ सेल, जिसको करना है क्या बच्चों, जिसको करना है डिवाइड। तो जब एक सेल को डिवाइड करना होता है बच्चों, तो सबसे पहले ये एंट्री मारता है किसमें, इमेजिन करो किसमें मारता है, इंटरफेज में। इंटरफेज में देखो मैंने लगभग लगभग बहुत ज्यादा ड्यूरेशन इसमें दिखा दिया, दैट मींस सेल बहुत सारा टाइम अपना किसमें व्यतीत करता है, किसमें स्पेंड करता है, इंटरफेज में। इंटरफेज में रहने के बाद फिर ये सेल किसमें आ जाती है, एम फेज में। तो अभी हमने समझा सीक्वेंस। अब हम समझ लेते हैं बच्चों कि इंटरफेज और एम फेज एक्चुअली होता क्या है। इंटरफेज के बड़े सारे नाम हैं। क्या नाम है इंटरफेज के? Interphase, it is also known as preparatory phase. क्या बोलते हैं इसको? Preparatory phase. अब what do you mean by preparatory phase? यार जैसे तुम कर रहे हो तैयारी, ठीक है, NEET की, तो यार NEET तो अगले साल होने वाला है ना, है ना, तो अगले साल होने वाला है तो जिस दिन होने वाला है उस दिन तो पढ़ेंगे नहीं, उसकी तैयारी तो पहले से करनी पड़ती है। तो ये आपका चल रहा है कौन सा फेज? ये आपका चल रहा है प्रिपरेटरी फेज। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक एथलीट है, एथलीट को दौड़ लगानी है, या जब जैसे हम भी जिम करने जाते हैं तो जिम करने से पहले अपने आप को क्या करना पड़ता है, वार्म अप करना पड़ता है। दैट मीन्स आप प्रिपेयर कर रहे हो अपने आप को एक्सरसाइज करवाने के लिए, या एथलीट्स प्रिपेयर करता है अपने आप को दौड़ लगाने के लिए, है ना। तो यहां पर इंटरफेज में सेल सिर्फ अपने आप को प्रिपेयर कर रहा है, डिवाइड नहीं करेगा। This is a preparatory phase. क्यों? क्योंकि डिवीजन वाला फेज कौन सा होता है बच्चों? M phase. M phase is a division phase.
बट अभी हमने डिस्कस किया था बच्चों पिछले स्लाइड में कि डिवीजन से पहले करनी होती है ग्रोथ, मतलब डिवीजन से पहले करनी होती है तैयारी। तो वो सारी तैयारी कहाँ चलती है? इंटरफेज में। इसीलिए इंटरफेज को हम क्या बोलते हैं? प्रिपरेटरी फेज। दैट मींस अगर एक सेल है, सबसे पहले इंटरफेज में आके अपने आप को वो प्रिपेयर करता है सो दैट वो डिवीजन के लिए तैयार हो। तो जब अपने आप को एक बार प्रिपेयर कर लेता है तो वो इंटरफेज छोड़ करके फिर कहाँ चला जाएगा बच्चों? एम फेज में। दूसरी बात बच्चों, इसके और भी नाम है, यहीं पर कहानी खत्म नहीं होती। प्रिपरेटरी फेज के अलावा इसको और क्या कहते हैं? इसको कहते हैं बायोसिंथेटिक फेज। क्या बोलते हैं बच्चों? बायोसिंथेटिक फेज। क्यों? क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया बच्चों कि इसको हम बोलते हैं प्रिपरेटरी फेज, है ना। दैट मीन्स अपने आप को प्रिपेयर कर रहा है। प्रिपेयर किस रिस्पेक्ट में कर रहा है? ग्रोथ करा करके। और ग्रोथ हमने डिस्कस किया था, ग्रोथ का क्या मतलब है? ग्रोथ का मतलब है न्यूक्लियस की साइज इंक्रीज होना, साइटोप्लाज्म का कंटेंट इंक्रीज होना, पूरे ओवरऑल सेल का ग्रोथ होना, है ना। और डीएनए की भी सिंथेसिस यही होगी, जो प्रोटीन्स चाहिए वो भी यहीं बनेंगे, स्पिंडल फाइबर चाहिए, जो भी चीज चाहिए डिवीजन के लिए वो सारी की सारी यहीं पर सिंथेसाइज होती है, इसलिए हम इसको बायोसिंथेटिक फेज भी बोलते हैं। और क्या बोलते हैं बच्चों? इसको हम बोलते हैं रेस्टिंग फेज। इसको हम क्या बोलते हैं? रेस्टिंग फेज। अब बच्चे ये क्वेश्चन भी आता है क्योंकि बच्चे हमने नाम दे दिया रेस्टिंग फेज तो बच्चों को लगता है रेस्ट कर रहा है सेल, कुछ भी नहीं कर रहा। नहीं बच्चों, रेस्टिंग फेज क्यों कर कह रहे हैं? रेस्टिंग फेज सिर्फ इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यहाँ पर डिवीजन नहीं चल रही, बट सेल तो एक्टिव है ना। क्यों? क्योंकि सेल अपना सारा काम तो कर रहा है। सारा काम मतलब ग्रोथ कर रहा है, प्रोटीन बना रहा है, डीएनए बना रहा है, सेल को जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट्स चाहिए डिवीजन के लिए वो सारी चीज की सिंथेसिस तो यही हो रही है ना। दैट मीन आराम तो नहीं फरमा रहा, काम तो कर रहा है। तो सेल एक्टिव है बट फेज को रेस्टिंग बोल रहे हैं। क्यों? Because there is no activity related to cell division. Confuse मत होना, रेस्टिंग क्यों? क्योंकि डिवीजन रिलेटेड कोई एक्टिविटी नहीं चल रही, बट इसका मतलब ये नहीं है कि सेल एक्टिव नहीं है। तो यहां से हम एक और पॉइंट लिखेंगे, resting phase since, since no division, since no cell division, इसलिए सिर्फ रेस्टिंग है। अदरवाइज हम इसको क्या लिखते हैं? अदरवाइज अगर हम दूसरा पॉइंट ऐड करें, दूसरे कलर से ऐड करते हैं, दूसरा पॉइंट ऐड करें तो हम लिखेंगे cell is metabolically active, cell is metabolically active, ठीक है। और डायग्राम से आपको समझ में आ रहा है कि ज्यादातर ड्यूरेशन कौन ले जाता है? इंटरफेस। इसीलिए हम कहते हैं 95% ऑफ cell cycle duration. कितना लेता है बच्चों ये? 95% ऑफ cell cycle duration. तो इतनी गणित तो आपको आती होगी कि अगर हमने ह्यूमन का 24 घंटे का Cell Cycle duration ले रखा है तो उसमें इंटरफेस कितनी चलेगी बच्चों? लिख लो, अगर मैथ्स तेज है तो वहां पे भी कैलकुलेट कर सकते हो, नहीं है तो याद कर लेंगे यार। 95% ऑफ 24 आवर कितना होगा? लगभग लगभग 23 आवर। दैट मीन्स एक ह्यूमन सेल 23 घंटे के लिए सिर्फ अपने आप को प्रिपेयर करता है डिवीजन के लिए, और एक घंटा जो बचा खुचा है उसमें वो डिवाइड करके निकल जाएगा। ठीक है, तो ह्यूमन सेल 23 आवर्स लेता है इंटरफेस के लिए, और एक ह्यूमन सेल एम फेज में कितने टाइम के लिए रहेगा बच्चों? सिर्फ और सिर्फ 1 आवर के लिए। Similarly we can calculate for yeast. एक ईस्ट सेल का हमने ओवरऑल कितना लिया था? 90 मिनट। तो 95% ऑफ 90 मिनट कितना निकल के आएगा? Approximately 85 minutes. That means एक ईस्ट सेल 85 मिनट के लिए इंटरफेस में ही रहता है, और डिवीजन वो सिर्फ कितने मिनट में कर जाता है? डिवीजन वो सिर्फ कर जाता है 5 मिनट के अंदर। ठीक है, तो ये सारी कहानी हुई है बच्चों इंटरफेस की। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं बच्चों और अच्छे तरीके से एम फेज के बारे में। एम फेज को हमने डिवीजन वाला फेज बोला है, और साथ ही साथ अगर 95% यहां रह गया तो बचा कितना? सिर्फ बचा कितना बच्चों? सिर्फ 5%। तो ये कितना परसेंट ऑक्यूपाई करते हैं? सिर्फ 5% of cell cycle duration. And you know what, this phase, this phase is said to be most dramatic phase, most dramatic phase, most dramatic phase. Why? देखो स्कूल में यार हम बहुत सारा ड्रामा परफॉर्म करते हैं, है ना? Drama in the sense play. तो यार इंग्लिश प्ले भी करते हैं, अब तो कोविड के टाइम पर एनुअल फंक्शंस वगैरह नहीं हो रहे होंगे, बट याद करो यार हम करते थे एनुअल फंक्शंस, है ना? तो हम बहुत सारे प्ले परफॉर्म करते थे, हिंदी प्ले, इंग्लिश प्ले, है ना? तो यार उसमें कैरेक्टर्स होते थे, कैरेक्टर्स को अभी थिएटर का सीन दिखाना है, फिर रोड का सीन दिखाना है, फिर घर का सीन दिखाना है, फिर अदालत का सीन दिखाना है। तो होता क्या है, है ना, जैसे हम मूवी में भी देखते हैं, ड्रामा ही तो चलता है यार। तो होता क्या है बच्चों, सीन्स तुरंत तुरंत चेंज होते रहते हैं, पल पल बदलते रहते हैं ना। अभी कुछ का सीन दिखा रहे हैं, फिर कुछ का सीन दिखा रहे हैं, है ना। अभी प्यार होते होते लड़ाई हो गई, तो होता क्या है, इसमें भी ऐसे ही दिखाई देगा आपको। <laughs> इसमें ऐसा दिखाई देगा मतलब कि पल पल सीन्स चेंज होते रहेंगे। अभी आपको दिखाई देगा क्रोमोसोम क्रोमैटिन के फॉर्म में है, फिर क्रोमोसोम के फॉर्म में आ गया, फिर पास पास थे, फिर दूर हो गया, फिर वही क्रोमोसोम क्रोमैटिन के फॉर्म में बदल गया। तो ऐसा लगता है कि सेल कोई सॉर्ट ऑफ ड्रामा परफॉर्म कर रहा है। जब आप पढ़ोगे ना तो आपने देखना, ठीक है, ऐसा लगता है सेल कोई ड्रामा परफॉर्म कर रहा है, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं बच्चों, मोस्ट ड्रामेटिक फेज। तो ये था एक बेसिक इंटरफेस के बारे में और एक एम फेज के बारे में। फटाक से क्विक रिवाइज करते हैं कि एक सेल सबसे पहले इंटरफेस में जाता है बच्चों, जहां पर वो अपने आप को प्रिपेयर करता है, बहुत सारी चीजों को सिंथेसाइज करता है, इसलिए बायोसिंथेटिक, क्योंकि Cell Division रिलेटेड कोई एक्टिविटी नहीं होती, इसलिए इसको रेस्टिंग बोलते हैं। 95% ड्यूरेशन वो इसी में रहता है, इसी मतलब इंटरफेस 95% ड्यूरेशन ऑक्यूपाई करता है, और एम फेज को सिर्फ कितना मिलता है, 5%।
सिर्फ यहाँ पर प्रिपरेशन हो रही है, डिवीजन कहाँ होगी? यहाँ पर। तो ऐसा लगता है सेल कोई ड्रामा परफॉर्म कर रहा है, इसलिए इसको ड्रामेटिक। फटाफट से रिवाइज कर लिया। बट कहानी यहीं पर नहीं खत्म होती, कहानी में थोड़ा सा और हम पढ़ेंगे। वो ये पढ़ेंगे कि जो हमारा इंटरफेज होता है ना यार, जो हमारा इंटरफेज होता है बच्चों, फिर वो यहीं पर खत्म नहीं होता। वो तो हमने पढ़ा यार इंटरफेज नाम की एक चीज है, but interphase itself divided into three phases. This is itself divided into three phases, divided into three phases. कौन कौन से? नंबर वन, सबसे पहले अगर सेल इंटरफेज में आती है तो वो कौन से फेज में जाएगी? जी वन। जी वन के बाद वो कहां पर जाएगी? सॉरी, जी वन के बाद वो कहां पर जाएगी? एस फेज में। एस फेज के बाद वो कहां पर जाएगी? जी टू में। तो इंटरफेज एक्चुअली डिवाइडेड होती है थ्री फेज में, that is G one, S and G two. You have to learn the sequence. उसके बाद हमने यार उधर पढ़ा कि एक एम फेज नाम की भी चीज होती है। क्या होती है? एम फेज नाम की भी चीज होती है। एम फेज क्या है बच्चों? M phase is a division phase. M phase is division phase. और जो डिवीजन फेज होता है ना बच्चों, चाहे वो माइटोसिस हो चाहे वो मियोसिस हो, वो दो में डिवाइडेड होगा। किस में डिवाइडेड होगा बच्चों? दो में। एक सेकेंड लिखते हैं इस चीज को। वो दो फेज में डिवाइडेड होता है। एक को हम बोलते हैं कैरियोकाइनोसिस, कैरियोकाइनेसिस, और एक को हम बोलते हैं बच्चों साइटोकाइनेसिस, साइटोकाइनेसिस। हमने पहले भी डिस्कस किया है बच्चों कि ज़ूलॉजी में या बॉटनी में वर्ड को तोड़ो मतलब निकल करके आएगा, है ना। तो तोड़ो वर्ड को। अगर हम कैरियो को तोड़ें तो कैरियो का मतलब क्या होता है यार? न्यूक्लियस। और काइनेसिस का मतलब क्या होता है? डिवीजन। तो Cell Division तो हो रही है, बट Cell Division में जब एक सेल इंटरफेज से होता हुआ एम फेज में जाएगा तो सबसे पहले न्यूक्लियर का डिवीजन होगा। न्यूक्लियर डिवीजन भी फोर स्टेजेस में डिवाइडेड है। ध्यान से सुनना बच्चों, divided into four sub stages, divided into four stages. Number one prophase, prophase. Number two followed by metaphase, मेटाफेज के बाद क्या होगा बच्चों? एनाफेज। और एनाफेज के बाद क्या होगा बच्चों? टेलोफेज। टेलो मींस टर्मिनल। अगर टेलोफेज आ गई दैट मींस न्यूक्लियर डिवीजन खत्म हो रखी है, मतलब दो दो न्यूक्लियस बन करके तैयार हैं। अब इनको क्या करना है? सेल को डिवाइड करवाना है, साइटोप्लाज्म को डिवाइड करना है। तो सेल कहाँ चली जाएगी? साइटोकाइनेसिस में। तो साइटो को अगर हम तोड़ेंगे तो यहां से निकलेगा साइटोप्लाज्म, और you can just write the cell. और काइनेसिस का मतलब तो आपको पता ही है क्या होगा बच्चों, डिवीजन। तो साइटोकाइनेसिस क्या हो जाएगी? Division of cytoplasm. तो यार देखो हुआ क्या, एक सेल सबसे पहले इंटरफेस में गई, इंटरफेस के बाद वो किस में आ गई? कैरियोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस में सबसे पहला स्टेज क्या होता है? Prophase, then metaphase, then anaphase, then telophase, और फिर अल्टीमेटली कहाँ चली गई वो? साइटोकाइनेसिस में। तो देखो अगर सीक्वेंस याद नहीं होता ना तो कैसे याद करोगे? आई, कलर थोड़ा चेंज करते हैं, आई, ठीक है। इंटरफेस के बाद वो किस में आएंगी? इंटरफेस के बाद वो आएंगी प्रोफेज में। I pray more at temple. इतना तो याद ही कर सकते हो बच्चों, निमोनिक्स बता दूं, बहुत इजी निमोनिक्स है, कुछ बच्चों को बिना इसके भी याद हो जाता है। I pray more at temple, easy, ठीक है। जरूरत नहीं है कि सारे बच्चों को इसका इस्तेमाल करना है। आई फॉर इंटरफेस, क्योंकि सबसे पहले इंटरफेस में जाती है। पी फॉर प्रोफेज, प्रोफेज के बाद मेटाफेज, मेटाफेज के बाद एनाफेज, एनाफेज के बाद टेलोफेज। तो ये एक सीक्वेंस होता है सेल के डिवीजन का, इसीलिए हम इसको बोलते हैं सीक्वेंशियल इवेंट। अब फटाफट से बच्चों एक अच्छी सी Cell Cycle बना ही लेते हैं, ठीक है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे। ये देखो ये क्या है हमारा बच्चों, एक Cell Cycle को हम शो करेंगे। तो हमें पता है Cell Cycle में सबसे ज्यादा ड्यूरेशन कौन ले जाता है, सबसे ज्यादा ड्यूरेशन ले जाते हैं हमारे इंटरफेस। तो ये हमने फटाक से क्या ड्रॉ कर लिया, ये हमने बनाया है इंटरफेस, ठीक है बच्चों, क्या हमने बनाया इंटरफेस, दिस इज आई, ठीक है। और ये जो हमने बनाया है ये हमने बनाया है M phase, that is division वाला फेज। बट कहानी यही नहीं खत्म होती, ये तो हमने ब्रॉड स्केल पे पढ़ा। अब हम पढ़ते हैं कि इंटरफेस कितने हिस्सों में डिवाइडेड होता है। इंटरफेस डिवाइडेड होता है तीन हिस्सों में, G one, S and G two, ठीक है, लिख लेते हैं G one, S and G two, लिख लिया। इसके बाद बच्चों ये एम फेज को हमने बोला कि ये दो हिस्से में डिवाइडेड है, कैरियोकाइनेसिस एंड साइटोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस खुद कितने हिस्सों में डिवाइडेड है, कैरियोकाइनेसिस खुद कितने हिस्सों में डिवाइडेड है, चार। तो चलो बनाओ, ये बना दिया प्रोफेज, ये बना दिया मेटाफेज, ये बना दिया एनाफेज एंड टेलोफेज। अब फटाफट नाम भी लिख लेते हैं। जी वन गया, एस गया, जी टू गया, उसके बाद सेल कहाँ आएगी? उसके बाद सेल आएगी प्रोफेज में बच्चों। This is prophase. Prophase के बाद सेल कहाँ आती है? मेटाफेज में। This is metaphase. ठीक है, मेटाफेज के बाद कहाँ जाएगी वो? अगर तुम्हें उल्टा लिखने में परेशानी हो रही है बच्चों तो तुम सीधा भी लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, this is anaphase. Anaphase के बाद क्या होगा बच्चों? एनाफेज के बाद तुम्हारा, मैं सीधा लिख लेती हूँ, prophase, metaphase, anaphase, then this is telophase. Telophase खत्म तो क्या शुरू हो जाता है बच्चों? साइटोकाइनेसिस। क्या शुरू हो जाता है? साइटोकाइनेसिस। तो ये एक पर्टिकुलर सीक्वेंस होता है जो आपकी एनसीईआरटी में भी है। सबसे पहले G one, S, G two, then prophase, then metaphase, then anaphase and telophase. अब एक साइकिल एक सेल के रिस्पेक्ट में ड्रॉ कर लेते हैं। देखो ये एक सेल है, ये एक सेल किस में गई? ये एक सेल जी वन में गई, जी वन के बाद किस में जा रही है? एस में, एस के बाद किस में जा रही है? जी टू में। यहाँ तक इसने क्या किया है? प्रिपेयर किया है। अब इसने किसने एंट्री मारी है? इसने एम फेज में एंट्री मारी, और एम फेज में एंट्री मारने के बाद ये किस में निकल गए हैं बच्चों? ये बना लिया है दो डॉटर सेल। क्या बना लिया बच्चों? दो डॉटर सेल। तो ये जो हमने लाइन दिखाई है किसकी दिखाई है? ये दिखाई है एक डिवीजन की सीक्वेंस। अब होता क्या है बच्चों, ये सेल के ऊपर डिपेंड करता है क्या इसको फिर से डिवाइड करना है या नहीं करना है। तो ये आते तो हैं जीवन में, देखो एक सेल दोबारा से एंट्री मार गया, that means वो साइकिल कंटिन्यू कर रहा है, तो वो दोबारा से डिवाइड करके निकलेगा दो डॉटर सेल में। कभी कभार क्या होता है बच्चों, इन सेल का मूड नहीं है डिवाइड करने का, तो ये सेल क्या करते हैं, एक सेकेंड, हाँ, ये सेल जीवन में आने के बाद डिसीजन लेते हैं whether they are to divide और नॉट। तो अगर क्वेश्चन आया कि सेल को डिवाइड करना है या नहीं करना है, ये कब डिसीजन लेता है? तो ये डिसीजन लेता है जीवन में। अब ये आ गया, इसको नहीं करना है डिवाइड, तो it will exit the G one, it will exit the G one and enter into G naught. G naught को हम बच्चों क्यूसेंट स्टेज बोलते हैं या हम इसको इनएक्टिव स्टेज बोलते हैं। ये सारा एनसीईआरटी वर्ड है। या हम इसको क्या बोलते हैं बच्चों? इनएक्टिव स्टेज बोलते हैं। अब सवाल ये कि ऐसा हुआ क्यों? बच्चों हमने शुरू में ही पढ़ा था कि सेल के बहुत सारे काम हैं, ग्रोथ कराना जो भी हमने देखा, इंटरफेस में ग्रोथ होती है, फिर डिवाइड करा जा, डिवाइड कर जाना जो भी हमने देखा, या डिफरेंशिएट कर जाना। तो डिफरेंशिएट या स्पेसिफिक वो एक Cell Cycle के अंदर होके तो रहेगा नहीं, उसको एक स्पेसिफिक स्टेज में जाना पड़ता है और उस स्टेज का नाम है जी नॉट या क्यूसेंट स्टेज या इनएक्टिव स्टेज। इसको यहाँ पर इनएक्टिव इसलिए बोला जा रहा है बच्चों, क्यों बोला जा रहा है? जहां पे भी इनएक्टिव वर्ड लग गया ना, समझ जाना वहां पे डिवीजन नहीं हो रही है, that means there is no cell division. और बच्चों अगर डिवीजन नहीं है तो ग्रोथ होगी। अभी हमने पढ़ा था ना डिवीजन के दौरान ही ग्रोथ होती है, तो यहाँ पर ग्रोथ भी नहीं हो रही है, काटा मार दो, ठीक है। तो फिर यहाँ पर हो क्या रहा है? क्या सेल बिल्कुल इनएक्टिव है? नहीं, सेल इज मेटाबॉलिकली एक्टिव। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है एनसीईआरटी की। सेल एक्टिव है, बस क्योंकि वो डिवाइड नहीं कर रहा इसलिए यहाँ पर ये वर्ड इनएक्टिव लिखा हुआ है, ठीक है। और एक और एनसीईआरटी में लिखा हुआ है they will not proliferate. What do you mean by proliferate? Division, divide. They will not proliferate. एक सेकेंड, यहां से लिखते हैं, they will not proliferate, they will not proliferate या divide until and unless they are called, they are called to do so, they are called to do so. इसका क्या मतलब है यार? इसका क्या मतलब है? देखो, जैसे ही एक सेल इस साइकिल को एग्जिट करके एक ऐसे इनएक्टिव स्टेज में चली जाएगी, दैट मींस वो वहां पर डिवाइड नहीं कर रही है। जैसे यार नर्व सेल्स, नर्व सेल्स हमारी कहां पर प्रेजेंट है सोचो? Nerve cells they are not dividing, they are present in which stage? They are present in G naught stage, they are present in quiescent stage. तो नर्व सेल है अभी इनएक्टिव स्टेज में क्योंकि डिवाइड नहीं कर रही है, बट अपने दिमाग से सोचो यार, दिमाग सोच रहा है ना, नर्व सेल तो अपना काम कर रही है ना यार, है ना। तो नर्व सेल अपना तो काम कर रही है, अपने नर्व इंपल्स को कंडक्ट करा रही है। दैट मीन सेल क्या है? सेल तो मेटाबॉलिकली एक्टिव है ना, सेल मेटाबॉलिकली एक्टिव है, तो इसीलिए हम कहते हैं सेल जो यहाँ पर मौजूद है स्टेज में वो खुद एक्टिव है, बट क्योंकि यहाँ पर डिवाइड नहीं कर रही, इस स्टेज को इनएक्टिव बोलते हैं। बट फिर ये क्या लाइन है यार, मान लो हमें चोट लग गई, तो चोट लगने के बाद हमें यहाँ पर गड्ढा हो गया, फॉर एग्जाम्पल कुछ भी हो गया है, मांस ही खड़ के आ गया, तो क्या वो कभी अपने आप को रिपेयर नहीं करता? हाथ कभी नहीं करता, वैसे ही रहता है? नहीं ना, आपने देखा होगा कुछ टाइम के बाद हीलिंग हो जाती है। तो हीलिंग, वो रिपेयर और रीजनरेशन किसने कराए? यही आसपास के सेल ने। वही आसपास के सेल जरूरत जब लगी यार, क्यों जरूरत लगी? क्योंकि चोट लग गई है, चोट लगी तो जरूरत तो उनको महसूस हुआ यार नहीं इसको हील करना है। तो जब उनको लगा, जरूरत लगी, तो वो वापस से किस में आ सकते हैं? वो वापस में Cell Cycle में आएंगे और उस जगह को रिपेयर एंड रीजनरेट कर देंगे। इसलिए लिखा हुआ है कि ये सेल तब तक नहीं आते Cell Cycle में जब तक उनकी जरूरत ना पड़े या उनको सेल ना बोले कि भैया तुम्हारी जरूरत है, तुम Cell Cycle में आ जाओ, ठीक है। तो ये मतलब होता है इस लाइन का। तो अभी तक भी हमने ऐसा नहीं कि हमने पूरा Cell Cycle पढ़ लिया है, अभी तो हमने सिर्फ पढ़ा है यार कि एक सीक्वेंस कौन सा फॉलो होता है, है ना। अब थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं बच्चों, स्टार्ट करते हैं एक एक करके साइकिल्स पढ़ना।
सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे जीवन पढ़ना, ठीक है। क्या पढ़ेंगे बच्चों? सबसे पहले हम जीवन को पढ़ना, ठीक है। तो लिखते हैं जीवन के बारे में। जीवन क्या होता है यार? जीवन के बड़े सारे नाम हैं। सबसे पहले हम इसको बोलते हैं ग्रोथ फेज वन। क्या बोलते हैं बच्चों? इसको बोलते हैं ग्रोथ फेज वन, या हम इसको बोलते हैं गैप फेज वन। सबका नाम बताऊंगी, थोड़ा सा पेशेंट। इसको क्या बोलते हैं बच्चों? गैप फेज वन, या इसको बोलते हैं बच्चों पोस्ट माइटोटिक गैप फेज, एक second, post mitotic gap phase one. ऐसा क्यों यार? देखो होता क्या है, पर्टिकुलरली हम सेल को क्या बोलते हैं, एक देखो यहां पर हमने बनाया एम फेज, है ना, यहां पर हमने बनाया जी वन, यहां पर हमने बनाया एस और यहां पर हमने बनाया जी टू। एम में क्या होता है बच्चों? एम में होता है डिवीजन, एस में होता है डीएनए की सिंथेसिस। एस से याद रखना डीएनए का सिंथेसिस। तो मेन चीज एक हो रही है डीएनए की सिंथेसिस यहां पर और डिवीजन यहां पर। दो गैप्स क्रिएट हो रहे हैं, एक यहां पर गैप क्रिएट हो रहा है, एक यहां पर गैप क्रिएट हो रहा है। तो जो सबसे पहला गैप क्रिएट हो रहा है, क्योंकि होता क्या है बच्चों, ध्यान से समझते रहना, होता क्या है, एक सेल डिवाइड करके निकल आता है, ठीक है, दो डॉटर सेल बना लिया, तो ये सेल जब दोबारा से एंट्री मारेगा तो कुछ टाइम के लिए गैप लेगा। वो गैप क्यों ले रहा है? क्योंकि उसको ग्रोथ करनी है। वो गैप लेने के बाद कहाँ एंट्री मारता है? एस फेज में, जहां वो डीएनए के सिंथेसिस करता है। फिर से वो दोबारा गैप लेता है, क्यों? ग्रोथ कराने के लिए। और फिर से वो कहां पर जाता है? एम फेज में। तो एम फेज और एस फेज के बीच में तुम्हें दो जगह पर गैप दिखाई दे रहा है, एक जी वन और एक जी टू। तो जो पहला गैप आया दैट इज गैप वन, जो दूसरा गैप आया दैट इज गैप टू। यहां वाले गैप में भी ग्रोथ हो रही है पहली बार, तो ग्रोथ फेज वन। यहां पे भी गैप, गैप क्रिएट हो रहा है, ठीक है, ग्रोथ के लिए दूसरी बार, तो गैप फेज टू या ग्रोथ फेज टू, ठीक है। तो जी वन का ये सारा नाम हमने डिस्कस कर लिया। ये जी वन एम के बाद है, बाद के लिए वर्ड क्या इस्तेमाल करते हैं? बाद के लिए हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं पोस्ट, इसलिए इसको बोलते हैं post mitotic gap phase one. अब यहां पर होता क्या यार, वैसे तो हमें पता है कि ग्रोथ हो रही है, तो इसको लिखते हैं कि सेल ग्रोथ। साथ ही साथ अगर सेल ग्रोथ हो रही है बच्चों तो क्या होगा, जो सेल की साइज है ऑब्वियसली बढ़ेगी, तो सेल साइज इंक्रीजेज। उसके अलावा क्या हो रहा है बच्चों, सेल का, एक सेकेंड, न्यूक्लियस ग्रोथ, न्यूक्लियस की भी तो ग्रोथ हो रही है, न्यूक्लियस को डिवाइड अगले फेज में करना है, बट ग्रोथ तो यही करेगा, न्यूक्लियस ग्रोथ। तो न्यूक्लियस की ग्रोथ होगी बच्चों, तो क्या साइज इंक्रीज नहीं होगी? बिल्कुल होगी। तो हम ऐसे लिखते हैं ना, न्यूक्लियस न्यूक्लियस साइज इंक्रीजेस। और क्या होता है बच्चों, यहां पर होती है आरएनए की सिंथेसिस। आरएनए की सिंथेसिस को क्या बोलते हैं बच्चों? ट्रांसक्रिप्शन। तो पूछा जाए क्या ट्रांसक्रिप्शन चलती है? बिल्कुल चलती है यार, है ना। और हमने क्या पढ़ा था यहां पर, और क्या होता है? प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। प्रोटीन की सिंथेसिस को क्या बोलते हैं? ट्रांसलेशन। तो क्या चल रही है यहाँ पर? ट्रांसलेशन, बिल्कुल चल रही है ट्रांसलेशन। अगर प्रोटीन ना आए बच्चों, पूछा जाए आपसे कि अमीनो एसिड बनता है, अमीनो एसिड के पॉलीमर को क्या बोलते हैं यार? अमीनो एसिड के पॉलीमर को ही तो हम प्रोटीन बोलते हैं। तो अमीनो एसिड की सिंथेसिस होती है, बिल्कुल होती है। कहां पर? जीवन फेज में, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ग्रोथ रिलेटेड वर्क। और हम क्या बोलेंगे? और हम बोलते हैं बच्चों कि most of the cell organelle, most of the cell organelle, most of the cell organelle duplicate, duplicate in G1 phase. In which phase बच्चों? In G1 phase, ठीक है। इसके अलावा बच्चों what we gonna talk about, we gonna talk about कि यार अगर सेल बार बार डिवाइड कर रहा है, if cell frequently divide, if cell frequently divide, तो जो उसका जीवन होता है ना यार, वो शॉर्टर होता है। Will tell you the reason. और अगर सेल फ्रीक्वेंटली, एक सेकेंड इसको ऐसे नहीं लिखते, if cell does not divide frequently, if cell does not divide frequently, तो जीवन क्या होगा बच्चों? जीवन वुड बी लॉन्गर। तो इससे समझ में क्या आ रहा है? इससे हमें समझ में ये आ रहा है कि जीवन वेरी कर सकता है, और ये वेरिएशन किसके ऊपर डिपेंड कर रही है? ये वेरिएशन डिपेंड कर रही है कि कौन सा सेल कितना फ्रीक्वेंटली डिवाइड कर रहा है। अगर एक सेल फ्रीक्वेंटली डिवाइड करेगा तो जीवन होगा उसका शॉर्टर, और एक सेल फ्रीक्वेंटली डिवाइड नहीं कर रहा तो जीवन क्या होगा बच्चों? जीवन होगा उसका लॉन्गर। तो यहां से जो हमें बात समझ में आई कि जो जीवन है that is the most variable phase. That is what बच्चों? That is most variable phase. और उसका वेरिएशन डिपेंड करता है एक सेल कितना फ्रीक्वेंटली डिवाइड कर रहा है या नहीं, क्योंकि जल्दी जल्दी डिवाइड करेगा तो फटाक से वो जीवन के बाद एस में चला जाएगा। अगर फ्रीक्वेंट डिवीजन नहीं है तो आराम से पहले वो चार स्थितियों को सिंथेसाइज करेगा, टाइम दे दे कर करके, फिर जाएगा एस वन में, इतनी जल्दी नहीं जाएगा, तो जीवन का ड्यूरेशन क्या हो गया? थोड़ा बड़ा हो गया। वैसे बच्चों आपको याद रखना है कि जो जीवन होता है ना, ये ओवरऑल लॉन्गेस्ट फेज है इंटरफेज का।
इंटरफेज वैसे ही सबसे बड़ी है, है ना, बट इंटरफेज तीन में डिवाइडेड है, G one, S and G two. तो इन तीनों में सबसे बड़ा फेज कौन है? G one. It is the longest phase of interphase. तो हमने यहाँ पर अभी दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। एक, लॉन्गेस्ट फेज कौन सा है? G one. Most variable phase कौन सा है? जी वन। ज्यादातर ऑर्गेनेल की सिंथेसिस कहाँ होती है? जी वन में, ठीक है। अब जब जी वन में ये सारा काम हो जाएगा बच्चों, तो सेल एंट्री मार लेता है कहां पर? सेल एंट्री मार लेता है एस फेज में। सेल एंट्री मार लेता है एस फेज में। एस फेज को हम एस फेज क्यों बोलते हैं बच्चों? क्योंकि यहां पर होती है डीएनए की सिंथेसिस। क्या होती है बच्चों? डीएनए की सिंथेसिस। आगे चलते हैं, बात करते हैं इसके ऊपर। DNA synthesis takes place, DNA synthesis takes place, ठीक है। अब डीएनए सिंथेसिस का क्या मतलब है बच्चों? डीएनए का रेप्लिकेशन हो रहा है, क्योंकि हमने पढ़ा था ना Cell Cycle का जब डेफिनेशन लिखा था कि डीएनए डुप्लीकेट करता है, डीएनए का कंटेंट इंक्रीज होता है। तो यार एनसीईआरटी ने एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन लिखी हुई है कि जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम है, number of chromosome remain same, remain same after replication, after replication, just the content, just the content gets doubled, just the content gets doubled. इससे क्या समझ में आ रहा है यार? इससे कुछ खासा बात क्लियर नहीं हुई, तो थोड़ा सा बनाते हैं सेल, क्योंकि बिना सेल बनाए तो हमारा क्या ही काम चलेगा। Cell division पढ़ रहे हैं, हमने बना ली सेल। कौन सी सेल बनाया यार? हैप्लॉइड बनाया, डिप्लॉइड? चलो डिप्लॉइड ही बना लेते हैं क्योंकि हम डिप्लॉइड हैं, है ना। बना लिया डिप्लॉइड। तो हमें पता है कि हम एक सेल को डिप्लॉइड कब बोलते हैं। एक सेल को हम डिप्लॉइड तब बोलते हैं, मैं बार बार इतनी बार रिपीट कर रही हूँ जैसे तुम लोग को याद हो जाए। एक सेल को डिप्लॉइड तब बोलते हैं बच्चों जब हर क्रोमोसोम अपने सेट में मौजूद है। तो यहाँ पर मैंने क्रोमोसोम वन के बना दिए सेट, ठीक है। एक ही क्रोमोसोम वन का एग्जाम्पल लेके चलते हैं। तो यहाँ पर क्रोमोसोम वन कितना है? दो सेट में है, इसलिए डिप्लॉइड। और डिप्लॉइड सेल को हमने लिखना सीखा था, डिप्लॉइड सेल को कैसे लिखते हैं? टू एन, क्योंकि दो सेट है। एक रॉड ये, एक रॉड ये, कितने रॉड हो गए? कंटेंट कितना हो गया? टू सी। अब ये सेल किस में जा रही है बच्चों? ये सेल जा रही है डिवीजन में। डिवीजन में जाने के लिए इसको ये गई जीवन में। जीवन में आपने देखा होगा डीएनए रिलेटेड कोई चेंज नहीं आया। अब इस सेल को कहाँ जाना है? एस फेज में। अभी हमने पढ़ा कि एस का मतलब है सिंथेसिस से। किसका सिंथेसिस? डीएनए का सिंथेसिस, जिसका मतलब अब क्या होने वाला है? डीएनए का रेप्लिकेशन होने वाला है। तो बनाते हैं यार रेप्लिकेटेड, रेप्लिकेटेड वर्जन।
तो यही सेल जब रेप्लिकेशन में जाएगी तो इसका थोड़ा रूप चेंज हो जाएगा, इसकी थोड़ी हो जाएगी प्लास्टिक सर्जरी, है ना। देखो कैसे रूप चेंज हो रहा है इसका। ये जो मैं पिंक कलर से दिखा रही हूं बच्चों, ये क्या है इसके? ये है इसके रेप्लिकेटेड वाले धागे। ये पिंक वाले क्या हैं? रेप्लिकेटेड धागा, रेप्लिकेटेड थ्रेड। तो यार एक चीज नोटिस करो, एक चीज नोटिस करो, ये भी क्रोमोसोम वन है, ये भी क्रोमोसोम वन है, तो अभी भी तो क्रोमोसोम वन के दो ही सेट हैं, तो यहां पर अभी भी क्या रहेगा? Two N. बट क्रोमैटिड्स देखो, एक, दो, तीन, चार, कितने? चार। तो हम इसको क्या लिखेंगे? फोर सी। तो यहां से एक जो बात हमें समझ में आती है कि रेप्लिकेशन के बाद number of chromosome remains the same, proof है हमारे पास, है ना। और कंटेंट क्या हो रहा है? टू सी से फोर सी। देखो यहां से प्रूफ हो गया ना कि नंबर रिमेन सेम, बस कंटेंट क्या हो जाता है? डबल हो जाता है। कंटेंट क्या हो जाता है बच्चों? डबल। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि एक सेल के पास पचास क्रोमोसोम है और वो पचास क्रोमोसोम के साथ रेप्लिकेशन में जाएगा तो कितने क्रोमोसोम मिलेंगे उसको after replication? Same number, that is fifty. Okay, no change. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आपने याद रखनी है। बस कंटेंट देखो टू सी से फोर सी हो गया डबल। ये तो हमने डिप्लॉयड सेल का एग्जाम्पल लिया था। हैप्लॉयड सेल का दिखाऊं? हैप्लॉयड सेल का भी देख लो यार, वो भी हमने पढ़ रखा है, टेंशन की कोई बात नहीं है। ये देखो, ये देखो हमने सेम यही बनाया है वहां पर। यहां पर देखो हैप्लॉयड का भी लिखा हुआ है। एक हैप्लॉयड सेल किसमें जा रहा है? एस फेज में। एस फेज में क्या होगा इस सेल का? रेप्लिकेशन। तो आप देखो इसके रेप्लिकेटेड थ्रेड्स दिखाई दे रहे हैं, है ना। लेकिन अभी भी देखो यहाँ पे भी क्रोमोसोम वन था, यहाँ पे भी क्रोमोसोम वन है, एक एक ही सेट है, तो यहाँ पे भी एन, यहाँ पे भी एन, बट यहाँ पर एक क्रोमेटिड था तो सी, यहाँ पर दो क्रोमेटिड है तो टू सी। अगेन प्रूफ मिल गया कि नंबर नहीं बदलता, कंटेंट डबल हो जाता है। क्लियर हो गया? ओके, यहां से हमने बहुत इंपॉर्टेंट चीज एक पढ़ी है बच्चों, इसको भूलना बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ठीक है। तो एस फेज से हमने क्या समझा? एस फेज से हमने समझा कि एस यहां पर किसके लिए है? एस यहां पर है सिंथेसिस वर्ड के लिए। सिंथेसिस वर्ड के लिए किसकी सिंथेसिस हो रही है यहाँ पर? डीएनए की, इसलिए इसको सिंथेटिक फेज भी बोलते हैं। अब हुआ क्या यार, डीएनए हो गया डबल। हमारा डीएनए का आपको लेंथ पता है 2.2 मीटर है, इसको पैकेज करना पड़ता है, इसको एक न्यूक्लियस के अंदर एडजस्ट करना पड़ता है। तो हमने डिस्कस किया था कि एक पैकेजिंग प्रोटीन होता है हमारे पास, है ना, that is what histone proteins. तो क्योंकि हम एक यूकैरियोटिक सेल के रिस्पेक्ट में सब कुछ पढ़ रहे हैं, क्योंकि प्रोकैरियोटिक में डिवीजन बहुत ही सिंपल होता है, लास्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे कैसा होता है। तो हम जो भी डिस्कस कर रहे हैं that is with respect to eukaryotic cell. यहां तक आप समझ चुके होंगे क्यों हम कर रहे हैं यूकैरियोटिक सेल, क्योंकि हम न्यूक्लियस बनाते चले जा रहे हैं, और न्यूक्लियस किसके पास होता है बच्चों? यूकैरियोट्स के पास, है ना। तो यूकैरियोट के पास जो पैकेजिंग प्रोटीन होती है, उस पैकेजिंग प्रोटीन का नाम क्या होता है? Histone protein. क्या होता है बच्चों?
हिस्टोन प्रोटीन। तो हिस्टोन प्रोटीन की भी सिंथेसिस कहाँ होती है? हिस्टोन प्रोटीन की भी सिंथेसिस होती है हमारे एस फेज में, ठीक है। इसके बाद हमने पढ़ा था सेंट्रियोल और सेंट्रोसोम जो साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होते हैं, तो सेंट्रियोल की भी डुप्लीकेशन कहाँ होती है? एस फेज में। सेंट्रियोल डुप्लीकेट्स इन साइटोप्लाज्म। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं, जैसे ये मैंने न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दिखाया है ना, हम्म, ये क्या दिखा दूं? ये दिखा दूं मैं साइटोप्लाज्म। ये क्या है बच्चों? साइटोप्लाज्म। और ये हमारी बाहर की लेयर क्या है? सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। ये क्या है? Cell membrane. यहाँ पे भी बना देते हैं बच्चों वही चीज़, थोड़ा ज़्यादा छोटा नहीं हो गया? छोटा हो गया, थोड़ा और बड़ा करते हैं। अभी थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया है, ओहो कोई बात नहीं, अब इसी से एडजस्ट करते हैं हम, है ना, समझ में आना चाहिए। तो ये क्या है हमारा? ये है साइटोप्लाज्म, है ना, और ये हमारी बाहर की लेयर क्या है? सेल मेम्ब्रेन की। किसकी लेयर है बच्चों? सेल मेम्ब्रेन की। तो होगा क्या, वैसे तो हर एक साइटोप्लाज्म में तुम्हें एक ही सेंट्रोसोम, कलर ऑरेंज, ये देखो, हमें वैसे एक ही सेंट्रोसोम एंड सेंट्रियोल दिखाई देते हैं, एक ही सेंट्रोसोम दिखाई देता है, नॉन मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर। बट क्योंकि अभी सेल को कहाँ जाना है? डिवीजन में, तो तैयारी करने के दौरान अभी इसके पास एक ही है ना, ये एक और सेंट्रोसोम बना देता है। तो सेंट्रोसोम की डुप्लीकेशन कहाँ चल रही है? साइटोप्लाज्म में। वेयर एज डीएनए की डुप्लीकेशन कहाँ चल रही है? Inside nucleus. बहुत सारे बच्चे गलत कर देते हैं क्योंकि ऑप्शन में दिया रहता है कि डीएनए न्यूक्ली डीएनए डुप्लीकेशन साइटोप्लाज्म में चल रही है, तुम बड़े खुश हो जाते हो। नहीं, कैसे खुश हो जाओगे? डुप्लीकेशन एस में हो रही है बट नॉट इन साइटोप्लाज्म ना, कहाँ हो रही है बच्चों? न्यूक्लियस के अंदर। तो ये याद रखना है आपको चीजें, ठीक है। और, और क्या हो रहा है? डीएनए का डुप्लीकेशन और उसके साथ साथ हिस्टोन की सिंथेसिस, बिकॉज हिस्टोन उसको करता है पैकेज। अब हम क्या डिस्कस करेंगे बच्चों, इसके बाद जो फेज आ जाता है इस फेज के बाद, that is G two phase. G two phase को हमने जो नाम दिया है वो हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है, क्योंकि ये सेकेंड गैप होता है इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं? गैप टू फेज। दूसरी बार ग्रोथ हो रही है आफ्टर रेप्लिकेशन, तो हम इसको क्या बोलते हैं? ग्रोथ फेज टू, ठीक है। तो याद रखते हैं, चलो gap phase two, gap phase two, साथ ही साथ क्या बोलते हैं बच्चों इसको? ग्रोथ फेज टू, sorry growth phase two है ना। माइटोटिक के पहले आ रहा है तो हम इसको क्या बोलेंगे? प्री माइटोटिक गैप फेज। और सिंथेसिस के बाद आ रहा है तो बाद के लिए वर्ड हम क्या लगाते हैं? पोस्ट सिंथेटिक फेज। क्या लगाते हैं बच्चों? पोस्ट सिंथेटिक फेज, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, सबसे पहली बात तो आपको याद रखनी है कि डीएनए का रेप्लिकेशन स्टॉप हो चुका है। जैसे ही सेल इसमें एंट्री मारेगा डीएनए रेप्लिकेशन बंद हो जाता है। तो DNA replication stops, DNA replication stops, ठीक है। बट आरएनए और प्रोटीन का सिंथेसिस कंटिन्यू होता है, RNA and protein synthesis continue. That means यहां पर भी आपकी ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन हो रही है, RNA and protein synthesis continue. और हमने पढ़ा था बच्चों कि most of the cell organelle कहाँ डुप्लीकेट करते हैं? जी वन, बट तीन वहां नहीं करते। कौन कौन से? Mitochondria, mitochondria, chloroplast and Golgi. इन तीनों सेल ऑर्गेनेल की डुप्लीकेशन कहाँ चल रही है? इन तीनों सेल ऑर्गेनेल की डुप्लीकेशन चलती है बच्चों इन जी टू फेज में। तो अगर क्वेश्चन इनके डुप्लीकेशन पर हो तो मार्क करना जी टू, अगर क्वेश्चन हो most of the cell organelle तो मार्क करना जी वन। अब यार हम पढ़ रहे हैं कि डिवीजन वाला फेज शुरू ही होने वाला है, क्योंकि जैसे ही खत्म होगा डिवीजन वाला फेज शुरू हो जाएगा। बट हमें तो पता है ना कि डिवीजन में कौन हेल्प करता है, स्पिंडल फाइबर। स्पिंडल फाइबर तो यार अभी तक बने ही नहीं है, और हमें पता है स्पिंडल फाइबर किसके बने होते हैं, microtubule, that is tubulin protein, जो क्रोमोसोम को सेपरेट करेगा, डिवीजन में हेल्प करेगा। तो यहां पर एक और चीज होती है, that is spindle fibre. Spindle fibre नहीं, ऐसे लिखो tubulin protein, tubulin protein synthesis, tubulin protein synthesis, tubulin protein synthesis. तो ये हमारी कहानी किसकी है बच्चों? ये हमारी कहानी है जी टू फेज की। तो हमने देखा इंटरफेज सबसे पहले चली, जिसमें चला जी वन, जिसमें चला एस और जिसमें चला जी टू। सबसे पहले G one, S and G two. G one में बहुत सारी चीजों की सिंथेसिस हुई, ठीक है, like protein, RNA, amino acid, और वो वेरिएबल भी होता है। वेरिएबिलिटी डिपेंड करती है कि एक सेल को फ्रीक्वेंटली डिवाइड करना है या नहीं करना है। उसके बाद हमने एस फेज पढ़ा। एस फेज में हमने क्या पढ़ा कि डीएनए की सिंथेसिस हो रही है, इसलिए इसको सिंथेटिक फेज भी बोलते हैं। और एक और चीज आपको बताऊं जो आपके एनसीईआरटी में नहीं है बच्चों, जो आपके एनसीईआरटी में नहीं है, that this phase is also called as invisible phase.
Invisible phase. Do you know why? क्योंकि इसमें क्रोमैटिन डुप्लीकेट तो कर जाती है, डीएनए डुप्लीकेट कर जाती है, बट आपको दिखाई नहीं देती। ये तो हम आपको बना बना के दिखाते हैं कि भैया देखो इस फेज में ये होता है, तुम्हें कायदे से डुप्लीकेशन इस फेज के अंदर दिखाई नहीं देती, हो चुकी है बट दिखाई नहीं देगी। That is the reason why it is said to be invisible phase. अब कुछ बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं कि मैम दिखाई नहीं देती तो हमें पता कैसे चला कि यहाँ पर डुप्लीकेशन हुआ। बच्चों हमें नहीं, साइंटिस्ट ने बताया। क्यों? क्योंकि कंटेंट डबल हो गया ना, पहले दो पिकोग्राम था, अब चार पिकोग्राम हो गया, भारी हो गया है। तो भारी होने से ये तो समझ में आ गया कि डीएनए यहाँ पर बना जरूर है, बट ये दिखाई अभी नहीं देगा। जब नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे ना हम, तो तुम देखना कि तुम्हें वो कब दिखाई देते हैं रेप्लिकेटेड थ्रेड्स। रेप्लिकेशन हो यहाँ जाती है बट यहाँ दिखाई नहीं देती, ठीक है। उसके लिए तुम्हें थोड़ा और लेक्चर देखना पड़ेगा, तो स्टे रहना, ट्यून रहना, ठीक है उसके लिए। बट हाँ, क्योंकि यहाँ पर रेप्लिकेशन हो जाती है बट दिखाई नहीं देती, इसलिए उसको इनविजिबल फेज बोलते हैं बच्चों, ठीक है। तो ये सारी कहानी हमने यहाँ पर पढ़ी, इसके साथ हिस्टोन भी पढ़ा, इसके साथ हमने सेंट्रियोल डुप्लीकेशन के बारे में भी देखा, और यहाँ पर हमने देखा कि डीएनए डुप्लीकेशन एकदम बंद, सॉरी डीएनए रेप्लिकेशन एकदम बंद हो चुका है, बट आरएनए और प्रोटीन की सिंथेसिस कंटिन्यू। इसका क्या मतलब है? क्योंकि देखो जीवन में भी हमने पढ़ा आरएनए प्रोटीन बन रहा है, एस में भी हमने पढ़ा प्रोटीन तो बन ही रहा है, और प्रोटीन आपको पता ही आरएनए जब बन जाएगा तभी बनेगा, क्योंकि ट्रांसक्रिप्शन होती है देन ही ट्रांसलेशन होती है। यहाँ पे भी हो रहा है, दैट मीन्स थ्रू आउट चल रही है आरएनए प्रोटीन की सिंथेसिस, इजंट इट? और यहाँ पर ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट चीजों की ऑर्गेनल की डुप्लीकेशन हो रही है और ट्यूबुलिन प्रोटीन की हो रही है, ठीक है। तो this was all about your interphase बच्चों, प्रिपरेटरी फेज। अच्छा, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं बताने जा रही हूँ, दैट इज कि हमने शुरू के लेक्चर में, मतलब अभी आज की शुरुआत में पढ़ा था कि साइटोप्लाज्म का ग्रोथ कंटिन्यूअस है, वेरी ट्रू। पर अगर सोचो क्वेश्चन आए कि यार डीएनए का ग्रोथ भी कंटिन्यूअस है, नहीं, डीएनए का ग्रोथ कंटिन्यूअस नहीं है। क्यों? क्योंकि डीएनए की ग्रोथ सिर्फ और सिर्फ कहाँ होती है बच्चों? एस फेज में। तो मैं आपके लिए यहाँ पर एक लाइन लिख भी देती हूँ कि जो डीएनए की ग्रोथ है that is not a continuous process, DNA growth is a discontinuous process, सिर्फ एक ही फेज में चल रही है, जैसे ही हम दूसरे फेज में मुड़े वो बंद हो गई, ठीक है। तो यस बच्चों, ये थी आज की इंटरफेस के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में हम मिलेंगे तो we will discuss the very interesting, the very dramatic phase, that is M phase. But यहाँ पर अभी क्लास खत्म नहीं होती है बच्चों, अब हम करने वाले हैं कुछ जबरदस्त क्वेश्चंस। क्या करने वाले हैं बच्चों? कुछ क्वेश्चंस। तो आओ क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं।
पहला क्वेश्चन है बच्चों कि क्रोमैटिन फाइबर का डुप्लीकेशन, जेनेटिक मटेरियल फोर सी हो जाना, हिस्टोन प्रोटीन का सिंथेसिस, मेम्ब्रेनस ऑर्गेनेल का डुप्लीकेशन, डीएनए का रेप्लिकेशन और सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन, ये सारे इवेंट्स लिखे हुए हैं बच्चों। अब आपने देखो क्वेश्चन क्या है कि how many of the above features are associated with this synthesis phase. तो हमने अभी पढ़ा था ना बच्चों, सिंथेसिस फेज कौन सा होता है, एस फेज। तो देखो कौन कौन सी बात एस फेज से जुड़ी हुई है। Chromatin fibre duplication, yes DNA का डुप्लीकेशन होता है। जेनेटिक मटेरियल टू सी से फोर सी हो जाता है, बिल्कुल सही बात। हिस्टोन प्रोटीन की सिंथेसिस होती है, बिल्कुल सही बात। मेम्ब्रेनस ऑर्गेनेल का डुप्लीकेशन होता है, आपने तो कोई मेम्ब्रेनस ऑर्गेनेल का डुप्लीकेशन नहीं पढ़ा, आपने एक सेंट्रोसोम सेंट्रियोल का पढ़ा है, वो तो नॉन मेम्ब्रेनस होता है, है ना। डीएनए रेप्लिकेशन बिल्कुल होती है, सेंट्रियोल डुप्लीकेशन बिल्कुल होती है। अब टिक वाले काउंट कर लो, एक टिक, दो टिक, तीन टिक, चार टिक, पांच टिक, पांच। तो आंसर क्या बना आपका, फाइव बना। ठीक है बच्चों, सो यस, कोई छूटा तो नहीं है? नहीं। ओके, नेक्स्ट बढ़ते हैं बच्चों, नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन में। ठीक है, ठीक है, ये वाला आ गया। अब आपने देखना है कि which of the following is not true about cell cycle. पहला है कि जी वन फेज में there is a active synthesis of RNA and protein but no change in its DNA content. बिल्कुल सही है, हमने भी तो यही पढ़ा है कि बच्चों जी वन में सिंथेसिस होती है आरएनए की और प्रोटीन्स की, बट डीएनए यहां पर नहीं बनते, डीएनए कंटेंट रिलेटेड कोई चेंज नहीं होता। क्यों? क्योंकि डीएनए कंटेंट रिलेटेड चेंज कहां होता है बच्चों, एस फेज में। So this statement is true, tick कर लेते हैं यहाँ पर। फिर देखो बी के लिए क्या लिखा हुआ है कि सिंथेसिस और एस फेज में each chromosome carries a duplicate set of genes. Yes, carry तो करते ही है ना, हमें दिखाई नहीं दे रहा तो क्या मतलब है। वैसे भी तो कहते हैं ना हाथी के दांत दिखाने के और कुछ खाने के और, तो हमें तो वो बाहर वाला टस्क ही दिख रहा है, बट खा थोड़ी उससे रहे हैं, है ना, दिखाई तो दे ही रहा है, अंदर वाला दांत छुपा हुआ है बट है ना उनके पास। तो उसी तरीके से याद रखना है कि डुप्लीकेशन तो हो गई है, हमें दिखाई नहीं दे रही है सिर्फ, ठीक है। तो ये बात भी बिल्कुल सही है। फिर है during G two phase a cell contains double the amount four C of DNA present in the cell original diploid cell that is two C. क्या मतलब है इनका कहने का? इनका कहने का मतलब ये है कि मान लो ये तुम्हारी क्या है, Cell Cycle है। Cell Cycle में सबसे पहले सेल कौन सी आई, एक सबसे पहले सेल मान लो एक डिप्लॉयड सेल का एग्जाम्पल लो। एक डिप्लॉयड सेल को हम कैसे लिख सकते हैं बच्चों, एक डिप्लॉयड सेल क्या होगी, टू एन टू सी। तो ये सेल एंट्री मारी जीवन में, है ना। अब ये कहाँ गई बच्चों, एस फेज में। तो याद करो एस फेज में जाने के बाद उस सेल का नंबर तो नहीं बदलता, टू एन से टू एन ही रहेगा, बट कंटेंट टू सी से कितना हो जाता है, फोर सी। फिर यही सेल कहाँ आ जाती है, जी टू में। तो जी टू में भी डीएनए कंटेंट तो चेंज नहीं होगा, जो पहले से इसको पास आया है वही रहेगा। That means पहले कैसा था, टू एन एस वाला, और कैसा था? फोर सी, तो यहाँ पर भी फोर सी ही रहता है, ठीक है। तो ये बात है। अब देखो क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है कि जी टू फेज में जो सेल कंटेन है that contains the double the amount of four C जो एक ओरिजिनल डिप्लॉयड सेल में मौजूद होती है। तो हमने यही तो देखा कि ओरिजिनल डिप्लॉयड सेल में टू सी था, बट एस से होते हुए जी टू में पहुंचा है तो उसके पास फोर सी है। दैट मीन्स ये वाला स्टेटमेंट भी क्या है, सही है। फिर है in S phase a cell doubles the original diploid chromosome number. No बच्चों नो, क्रोमोसोम नंबर तो बदल ही नहीं सकता, प्रूफ भी देखा है हमने। तो डी वाला गलत हो गया। सही क्या है? सही है बच्चों ए बी सी। अच्छा, लेकिन इन्होंने तो सही वाला नहीं पूछा, इन्होंने पूछा विच इज नॉट ट्रू। तो नॉट ट्रू कौन सा है? डी ओनली, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। The correct sequence of phases of cell cycle. बच्चों दिस इज योर पीवाईक्यू, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है एंड दिस इज देखो सो इजी, बिकॉज आजकल कैसा पेपर आ रहा है आपको पता है, एनसीईआरटी बेस्ड आ रहा है, एक दो परसेंट ही एक्स्ट्रा पढ़ना है आपको, मैं बार बार कहती हूँ, ठीक है। तो फोकस आपका नहीं खराब होना चाहिए, है ना। The correct sequence of phases of cell cycle is M पहले दे दिया है, फिर जी वन दिया है, फिर जी टू दिया है, ये तो सरासर गलत है। एस के बाद जी टू आता है, यहाँ पर जी वन के बाद जी टू दे दिया है, सरासर गलत है। फिर एस पहले आ गया है, ये गलत है। फिर देखो G one S G two M, हमें मिल गया अपना सही sequence, this is G one S G two M, ठीक है। ये तीनों इंटरफेस के हैं, तो हमें पता है सबसे पहले इंटरफेस होती है, और इंटरफेस जब हो जाती है तब सेल कहाँ जाता है, डिवीजन वाले फेज में, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं बच्चों, ड्यूरिंग सेल ग्रोथ डीएनए की सिंथेसिस कहाँ होती है? तो हमें पता है बच्चों डीएनए की सिंथेसिस कहाँ होती है, सिंथेसिस वाले फेज में, that is S phase. Next चलते हैं बच्चों, Given below is a schematic breakup of the phase stages of cell cycle. चलो बच्चों पहचानते हैं। देखो ये माइटोसिस डिवीजन वाला फेज होता है, दो सेल डिवाइड करके आ गई हैं, दैट मींस एम फेज यहाँ पर खत्म है, और हमें पता है एम फेज के बाद क्या आता है, एम फेज के बाद जी वन आता है, लिख दो जी वन। जी वन के बाद हमें पता है क्या आता है, सिंथेटिक, लिख दो एस, फिर लिख दो जी टू, क्योंकि जी टू के बाद क्या आता है, माइटोसिस। अब माइटोसिस हमें पता है दो हिस्सों में डिवाइडेड है, ये बड़ा वाला, ये पूरा का पूरा क्या है, ये पूरा का पूरा कैरियोकाइनेसिस है, है ना, जो कि फोर स्टेजेस में डिवाइडेड होता है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज। और टीलोफेज खत्म हो जाता है तो उसके बाद क्या शुरू हो जाता है, साइटोकाइनेसिस। देखो एक बार अगर हमने सीक्वेंस समझ लिया तो हमें पता चल गया, है ना। तो अब देखो क्या लिखा हुआ है, Which of the following is the correct indication of the phases in the cell cycle? इन्होंने सी को कैरियोकाइनेसिस मार्क कर रखा है। क्या हमने सी को कैरियोकाइनेसिस मार्क कर रहा है? नहीं बच्चों, हमने सी को तो साइटोकाइनेसिस मार्क कर रखा है, दैट मींस ये तो हो गया गलत। फिर डी सिंथेटिक फेज है, चलो देखिए डी सिंथेटिक फेज है, हाँ देखो डी एस लिखा हुआ है और एस का मतलब सिंथेटिक है, दैट मींस ये सही है। बाकी ऑप्शंस भी देख लेते हैं बच्चों गलत क्यों है, ठीक है। ए साइटोकाइनेसिस दे रखा है, नो बच्चों ए तो हमने कैरियोकाइनेसिस लिखा है, गलत मार्क कर दो। फिर बी मेटाफेज है, बी तो मेटाफेज नहीं है, बी तो देखो एनाफेज है, ये भी गलत। ठीक है, तो सही क्या है हमारा? सिर्फ बी वाला ऑप्शन। नेक्स्ट चलते हैं बच्चों। During which phase of the cell cycle the amount of DNA in a cell remains at 4C level if the initial amount is denoted as 2C? तो देखो बच्चों यार, अभी हमने डिस्कस किया था ना, अभी हमने डिस्कस किया था, देखो इनिशियल अमाउंट 2C है, ये 4C में कब रहता है? इन्हीं दोनों फेज में। अब हम अपना ऑप्शंस देखते हैं कि हमें ऑप्शंस क्या मिला हुआ है। हमें ऑप्शंस मिला हुआ है जी नॉट, जी नॉट की तो हम बात ही नहीं करेंगे यार, हटा दो इसको। जी वन में तो ये टू सी होता है, है ना। फिर जी टू एंड एम, एम में जब ये फोर सी एम है ना, एम आप पढ़ोगे बच्चों, एम माइटोसिस की जब हम बात करते हैं तो इक्वेशनल डिवीजन बोलते हैं। तो इक्वेशनल डिवीजन में क्या होता है, जब वो डिवाइड करके बाहर निकलता है तो वो फोर सी आधा आधा डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो ये भी हम नहीं सही बोलेंगे, तो सही क्या बोलेंगे हम, हम बोलेंगे ओनली जी टू। ठीक है, नेक्स्ट एस फेज में लिखा हुआ है बच्चों कि amount of DNA doubles. S phase के रिगार्डिंग आपको बताना है। The amount of DNA doubles in each cell, very good, सही है। The amount of DNA remain same, नहीं, डीएनए डुप्लीकेशन हो रही है तो सेम कैसे रह सकते हैं बच्चों। क्रोमोसोम नंबर इज इंक्रीज्ड, नहीं, क्रोमोसोम नंबर नहीं चेंज होता इसको, तो यहाँ पर चमका लो, ठीक है, चमक जाना चाहिए कि chromosome number remain same, just the content gets double after replication, ये कंसेप्ट चमकना चाहिए, ठीक है। Amount of DNA is reduced to half in each cell, no बच्चा नो, रिडक्शन भी नहीं होता, ठीक है, जस्ट डबलिंग होती है, तो पहला option. Next, the cells in which cells which enter dash phase start differentiating. तो हमने पढ़ा था डिफरेंशिएशन कब होती है, जब वो किस में चला जाए, जी नॉट में, क्योंकि जी नॉट उसको स्पेशलाइज बनाता है टू परफॉर्म स्पेसिफिक फंक्शन, जिसको हम क्यूसेंट बोलते हैं और इनएक्टिव भी बोलते हैं क्योंकि वहां पर कोई डिवीजन नहीं होती है। नेक्स्ट है, अगर इनिशियल अमाउंट एक डीएनए का बच्चों एट सी है तो आफ्टर एस फेज उसका कंटेंट कितना होगा। तो हमने अभी पढ़ा कि एस फेज में कंटेंट डबल हो जाता है, तो एट सी से कितना हो जाएगा बच्चों, सिक्सटीन सी। क्या हो जाएगा, sixteen C, because the content gets double after S phase. Next है बच्चों last question, no not last, हाँ लास्ट ही है, yes. Choose characteristics of a cell during G naught stage. G naught में cell is metabolically inactive, no, cell is metabolically active, NCERT line और नोट्स में भी है हमारे। Cells enter into G two, cells does not enter into G two. Cells exit the G one ना, तो जी वन छोड़ के बाहर ही आ गया तो जी टू में कहां से पहुंच जाएगा। Cells may divide occasionally to replace cells lost due to injury और डेथ। यस, हमने डिस्कस किया था, जब हमें चोट लग जाती है तो वहां के सेल्स दोबारा से डिवाइड करते हैं उसको रिपेयर और रीजनरेट करने के लिए, ठीक है। तो यस, ये कर सकते हैं, इनके मूड के ऊपर है, सेल के नीड के ऊपर है, ठीक है। बोथ ए एन सी, ए तो भैया गलत ही है, तो ए एन सी तो हो ही नहीं सकता because cells are metabolically active, ठीक है।
अब अगर आपको मैं एक होमवर्क दूं, होमवर्क ये है कि अगर एक पूरा सेंटेंस नहीं लिखेंगे, अगर मैं लिखूं initial chromosome number, initial chromosome number of cell is 16, कितना है बच्चों? 16, क्रोमोसोम नंबर 16 है। तो आपको मुझे क्रोमोसोम नंबर बताना है आफ्टर एस फेज कितना होगा। So this is your homework question बच्चों, ठीक है। बताइए, बहुत अच्छे हो तुम लोग, सारे के सारे आंसर सही होंगे, but I will see to it कि कितने बच्चों के सही जवाब है, ठीक है। So that was all about today lecture, जिसमें हमने डिस्कस किया है बच्चों एक इंट्रोडक्टरी सेक्शन, ठीक है, कि cell division and cell cycle होता क्या है, and we have discuss the interphase. बच्चों एम फेज इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मिलते हैं, अ, नेक्स्ट Lecture में, जहां पर हम डिस्कस करेंगे what is M phase. But please revise करके आना because this topic is interlinked, है ना। जो भी चीज़ें हमें वहां पर पढ़नी है थोड़ा सा यहाँ से रिवीजन वाला चीज़ उठाएंगे हम, ठीक है। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट Lecture में, तब तक के लिए take care and bye bye.